हाँ जी मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, वेलकम टू Doubtnut. कैसे हो आप सब? हम्म, हाँ मुझे पता है आप हमेशा की तरह बहुत अच्छे हो, हाँ, और बहुत अच्छे से पढ़ाई कर रहे हो, है ना? आप बोलोगे मैम आप डेली यही बातें पूछती हो, तो भाई पूछना पड़ता है। हम्म, आप अच्छे रहोगे, आप अच्छे से पढ़ाई करोगे तभी तो आओगे यहाँ हमसे मिलने। तो बच्चा पार्टी, मैं हूँ विजेता, आपकी बायोलॉजी टीचर, और हम क्या बात करेंगे आज? हम बात करेंगे अपने नए चैप्टर की। कौन सा हमारा नया चैप्टर? जनन स्वास्थ्य, हम्म, यानी कि reproductive health. ठीक है, इससे पहले हमने क्या किया था? मानव जनन यानी कि ह्यूमन रिप्रोडक्शन के बारे में हमने पढ़ा था। ठीक है, तो ये दोनों जो चैप्टर है क्या है, कोरिलेट है एक दूसरे से। ठीक है, कि मानव जनन से ही रिलेटेड क्या है, उसका स्वास्थ्य है। मानव जनन में हमने क्या पढ़ा, उसके जनन अंगों के बारे में पढ़ा था। ठीक है, यहाँ पे जो जनन अंग है उसके स्वास्थ्य के बारे में हम पढ़ेंगे। ठीक है, तो चलो जल्दी से छोटा सा देख लेते हैं क्या थोड़ा सा इस चैप्टर के बारे में, पिछले चैप्टर के बारे में कि कैसे कोरिलेट होता है ये चैप्टर। ओके, चलो चलो देखते हैं। पहले हमारा क्या चैप्टर था भाई? मानव जनन। ठीक है, मानव जनन था। हम्म, अब इस मानव जनन में हमने क्या पढ़ा था? जनन तंत्र के बारे में पढ़ा था। ठीक है, यानी कि जनन अंग के बारे में पढ़ा था। ठीक है, हम इसको अंग भी बोल सकते हैं। ठीक, अब जब इस अंग के बारे में हमने पढ़ा, हमने जो है मानव जनन के बारे में वहां पे पढ़ा था और वहां पर हमने जनन तंत्रों के बारे में पढ़ा था, और इस चैप्टर में हमें इसको किससे कोरिलेट करना है, उसके स्वास्थ्य से करना है। ठीक है, उसके स्वास्थ्य के साथ कोरिलेट करना है हमें इस चैप्टर को कि भाई ये जो जनन तंत्र है इनका जो स्वास्थ्य है वो अच्छा होना चाहिए। ठीक, तभी तो ये आगे काम करेंगे, है ना। जब ये ही स्वस्थ नहीं रहेंगे तो सोचो आगे के निषेचन की क्रिया कैसे होगी, ठीक है, फिर प्रसव कैसे होगा, और ये तो बहुत दूर की बात है, उससे पहले ये अंडाणु और शुक्राणु कैसे बनेंगे। तो इसीलिए इसका स्वस्थ होना बहुत जरूरी है। और दूसरी बात भाई, ये चैप्टर शुरू करने से पहले मैं बताना चाहती हूँ कि भाई ये चैप्टर जो है, ठीक है, क्या जनन स्वास्थ्य यानी कि reproductive health, ये सिर्फ ट्वेल्थ क्लास के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, ये इलेवेंथ के लिए भी, टेंथ के लिए भी, नाइन्थ के लिए भी, यहाँ तक कि जो स्कूल पास कर गए हैं, जो ग्रेजुएशन कर रहे हैं उनके लिए भी, ठीक है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि ये क्या है, हमारी हेल्थ के बारे में है, जो हमारे बॉडी पार्ट्स हैं, ठीक है, उनकी हेल्थ के बारे में है। और इन सब के बारे में जानना अच्छी बात है, हमारा राइट है जानना कि अच्छा हमारा ये पार्ट है तो इसको ऐसे वर्क करना चाहिए जिसके लिए इसको ऐसे रहना पड़ेगा, या फिर हमारे बॉडी पार्ट्स को क्लीन रखना क्यों जरूरी है। हम्म, और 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 और, और भी बहुत सारी चीजें। तो बच्चा लोग आगे बढ़ने से पहले फटाफट आप वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों का शेयर कर दीजिए ताकि वो लोग भी आके ज्वाइन कर सके इस लेक्चर को। और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल मत भूलना, क्योंकि तभी तो आपको नोटिफिकेशन मिलेंगे, है ना। चलो आगे बढ़ते हैं और और क्या करते हैं, इस चैप्टर का ओवरव्यू ले लेते हैं कि एक्चुअली में इस चैप्टर में हमें क्या देखना है, ठीक है। तो जब चैप्टर का नाम ही क्या है, जनन स्वास्थ्य है, तो इस चैप्टर में सबसे पहले हम क्या बात करेंगे, जनन स्वास्थ्य की, ठीक है। सबसे पहले हम इस जनन स्वास्थ्य की बात करेंगे। अब अगर हम जनन स्वास्थ्य की बात करते हैं तो भाई जब हमारा स्वास्थ्य है, है ना, तो क्या होगा, वहां बीमारियां भी होंगी, है ना, क्योंकि स्वास्थ्य क्या होता है, हेल्थ क्या होती है, बिगड़ती भी रहती है और फिर सही भी होते रहते हैं, ठीक। तो यहाँ पर क्या होंगी, बीमारियां भी होंगी भाई, ठीक है, यानी कि समस्याएं होंगी इससे जुड़ी हुई समस्याएं। अब जब समस्याएं हैं यहाँ पर, ठीक है, हमारे जनन स्वास्थ्य से रिलेटेड समस्याएं हैं, तो क्या होगा, उनका हल भी होगा, मतलब उनका सॉल्यूशन भी होगा, है ना। हमें खांसी जुकाम होते हैं, हम तुरंत डॉक्टर के पास जाते हैं, तो डॉक्टर क्या करता है, हमको फटाफट से दवाई लिख के दे देता है। हमें बुखार होता है, हम डॉक्टर के पास जाते हैं, फटाफट से दवाई लिख के देता है। हम्म तो इस तरीके से यहाँ जनन स्वास्थ्य में जो भी दिक्कतें होंगी, जो भी समस्याएं होंगी, हमें डॉक्टर के पास जाना है और डॉक्टर क्या देगा वहां हमको, इसकी क्या देगा, हमें इसका सोल्यूशन देगा, ठीक है। इस सोल्यूशन के लिए क्या है, कुछ कार्य नीतियां बनी हुई हैं, ठीक है, कि उस बिहाफ पे ये काम होगा। तो समस्याएं और समस्याएं और कार्य नीतियां, नी, कार्य नीति की, ठीक है। तो यहां पर हम ये पढ़ेंगे, ओके, ठीक है। इसके बाद हम क्या देखेंगे, इसके बाद हम बात करेंगे जनसंख्या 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 विस्फोट की, ठीक है, जनसंख्या विस्फोट, ठीक है। इसके बाद हम जनसंख्या विस्फोट की बात करेंगे कि भाई इतनी ज्यादा पॉपुलेशन बढ़ रही है भारत की, इतनी ज्यादा पॉपुलेशन बढ़ चुकी है कि हमने चाइना को भी पीछे छोड़ दिया। कहाँ चाइना हमसे आगे हुआ करता था, आज चाइना हमसे बहुत पीछे है। हम्म इतनी ज्यादा पॉपुलेशन इंक्रीज हो गई है। तो बेसिकली इसके पीछे का कारण क्या है, इसके पीछे का कारण है भाई कि लोगों को एक तो जो फैमिली एजुकेशन होती है उसकी नॉलेज ना होना, हम्म कि भाई बच्चे दो ही अच्छे या हम दो हमारे दो, ये कुछ ऐसे कार्यक्रम है जिनके बारे में क्या है नहीं पता है लोगों को। हम्म दूसरा कि लोगों को मतलब ऐसा लगता है कि अगर हमारे पास ज्यादा बच्चे होंगे ना तो कमाई के साधन हमारे पास ज्यादा होंगे, पर ऐसा तो नहीं है ना, ये तो गलत है, है ना। कमाई के साधन ज्यादा कैसे होंगे, ज्यादा पैसा घर में कैसे आएगा? भाई जितना पैसा आएगा उतना तो आप खर्च कर दोगे ना, उससे ज्यादा, क्योंकि खाने वाले ज्यादा होंगे ना, उनकी पढ़ाई लिखाई पे असर होगा। हम्म, फिर क्या होगा, अनपढ़ रह जाएंगे, अनपढ़ रह जाएंगे तो वो भी क्या करेंगे, फिर वो भी दस दस बारह बारह बच्चे पैदा करेंगे। जब ऐसा होगा तो क्या होगा, जनसंख्या विस्फोट होगी भाई। वरना एक टाइम ऐसा आएगा कि ना जंगल बचेंगे और ना रहने के लिए घर होंगे लोगों के पास, खाने के साधन भी खत्म हो जाएंगे। समझ रहे हो आप, आने वाले टाइम में ऐसी हालत हो जाएगी अगर इस जनसंख्या विस्फोट के ऊपर काबू नहीं किया गया तो। हम्म, ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। फिर <coughs> इसके बाद हम किसकी बात करेंगे, इसके बाद हम बात करते हैं गर्भ निरोधक उपाय। ठीक है, गर्भ निरोधक उपाय ये क्या होता है, जो अनवांटेड प्रेगनेंसीज होती है, मतलब जैसे हम नहीं चाहते हैं कि प्रेग्नेंट हो जाए, तो क्या करते हैं, ये गर्भ निरोधक उपाय वहां पर काम आते हैं। ठीक है, अब इसलिए भी काम आते हैं कि भाई जनसंख्या विस्फोट पे काबू पाया जाए। ठीक है, इन सब चीजों के ऊपर आगे चल के इस चैप्टर में हम अच्छे से डिस्कशन करेंगे। यहाँ पे थोड़ा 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 ओवरव्यू देख रहे हैं हम। ठीक, इसके बाद क्या आता है भाई हमारे पास, इसके पास हमारे, इसके बाद आया संगभरता का चिकित्सीय चिकित्सीय उपाय, चिकित्सीय उपाय। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये होता है कि सपोज कि कोई औरत प्रेग्नेंट होती है, ठीक है, प्रेग्नेंट हुई, अब उसको क्या रियलाइज होता है कि डॉक्टर से कंसर्न करते हैं, हाँ, तो डॉक्टर कहता है भाई आपके बच्चे में ये कमी है, ठीक है, ये बच्चा क्या है, एबनॉर्मल है, या इसके बॉडी पार्ट्स नहीं बने हैं, या कोई भी ऐसा जैसी कोई दिक्कत है, तो क्या होगा उसका वहां पे जो सरकारी मतलब जो नॉर्म्स हैं, गवर्नमेंट के नॉर्म्स हैं, उनके हिसाब से वहां पर क्या होगा, उनका इलाज होगा। ठीक है, और ये जो प्रेगनेंसी है उसको खत्म कर दिया जाएगा एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड के बीच में। अगर वो टाइम पीरियड निकल जाता है तो फिर उस प्रेगनेंसी को हम नहीं रोक सकते, वो पूरी की पूरी हो गई, पूरे नौ महीने जाएगी। लेकिन अगर एक टाइम पीरियड से पहले पता चल जाता है तो क्या होता है, इस प्रेगनेंसी को यहीं पे स्टॉप किया जा सकता है, ठीक है, ओके। फिर एक रीजन क्या होता है कि कुछ रेप केसेस आ जाते हैं। उन रेप केसेस में क्या होता है कि कोई भी लड़की है या औरत है, क्या होती है, प्रेग्नेंट हो जाती है, तो वहां पे लोग उस बच्चे को स्वीकारने से मना कर देते हैं, ठीक है, कि हमको ये बच्चा नहीं चाहिए। तो वो क्या है, वो भी गवर्नमेंट के लॉज के अंदर आता है कि आप ऐसे बच्चों को अबॉर्ट करा सकते हैं, ठीक है, ओके। फिर क्या होता है कि चलो ठीक है, एक कंडीशन ये रख लेते हैं कि कोई औरत है वो प्रेग्नेंट हो गई है, लेकिन उसको क्या लगता है कि जो हमारे घर की कंडीशन है वो इस लायक नहीं है कि भाई हम और बच्चा अफोर्ड कर सकें, तो वहां भी गवर्नमेंट के नॉर्म्स के हिसाब से जो भी कंडीशन वहां पे होगी उस टाइम देखा जाएगा, ठीक है। फिर क्या होगा कि हाँ ठीक है, अगर आपकी कंडीशन सही है, मान्य है, तो वहां पे ये बच्चा आप नहीं रख सकते हो, आपको परमिशन मिल जाएगी, ठीक है, और ये प्रेगनेंसी को रोक दिया जाएगा वहां पे, ठीक है। तो यहाँ पर वो होते हैं, ठीक है। अब अगली बात करते हैं, हम्म, अगला आता है भाई यौन संचरित रोग, यानी कि एसटीडी। अब इस एसटीडी से आप वो घर के पास जो वो टेलीफोन वाला ब्लूटूथ होगा, वो ब्लूटूथ कह रही हूँ <laughs> फोन बूथ जो होता है वो मत समझ लेना, ठीक है, कि वो फोन बूथ वाली मैम बात कर रही है, नहीं, ये एसटीडी क्या होती है, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज होता है ये, ठीक है, कि भाई ये क्या होता है, इंटरकोर्स के थ्रू मेल से फीमेल में और फीमेल से मेल में ट्रांसफर हो जाती है ये डिजीजेस, ठीक है, उनके ऑर्गन्स के थ्रू, यानी कि पीनस और वेजाइना के थ्रू। हम्म, तो इन इन रोगों के बारे में जानकारी होना बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है, ओके। इसके बाद हम क्या बात करते हैं, लास्ट में आता है बंध्यता, ठीक है। अब एक तरफ देखिए कुछ ऐसे लोग हैं जो यहाँ पर चाहते हैं कि भाई चिकित्सीय उपाय के द्वारा संभरता को यहाँ पर रोक दिया जाए, प्रेगनेंसी खत्म कर दी जाए, ठीक है। इसके अपोजिट में कुछ ऐसे लोग होते हैं जो वाकई में चाहते हैं कि उनकी लाइफ में बच्चे आए, लेकिन वो किसी कारणवश पूरा नहीं हो पाता, या तो माँ में कुछ, मतलब या तो जो लड़की है उसमें कुछ कमी होगी या लड़के में कुछ कमी होगी। तो यहाँ पर क्या होता है, उनको क्या बोलते हैं, बांध्यता, यानी कि इनफर्टिलिटी जो हो जाती है। तो इसको दूर करने के लिए भी कुछ उपाय हैं, ठीक है, क्योंकि सब चाहते हैं कि भाई वो माता और पिता बने, उनके घर में छोटा बच्चा आए। तो वहां भी क्या है कि कुछ ऐसे आ, क्या बोलते हैं, ट्रीटमेंट्स हैं जिनकी वजह से वो ये खुशी को क्या कर सकते हैं, प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। तो बेसिकली ये वो सारी चीजें हैं जो हम इस चैप्टर में कवर करेंगे। लेकिन यहाँ पर हम क्या पढ़ेंगे आज, सबसे पहले हम्म हम बात करेंगे जनन स्वास्थ्य के बारे में, ठीक है। चलो सबसे पहले हम देखते हैं जनन स्वास्थ्य। तो अगर हम बात करें कि भाई ठीक है, मानव जनन की हमने बात करी, ठीक है, ये रहा हमारा मानव जनन, हमारा पिछला चैप्टर। ठीक है, तो मानव जनन में हमने क्या पढ़ा था? मानव जनन में हमने पढ़ा था भाई कि एक नर है, ठीक है, और एक मादा है। इन दोनों के पास क्या है? हाँ, लैंगिक अंग है, लैंगिक अंग है, ठीक है, यानी कि सेक्सुअल पार्ट्स हैं उनके पास, है ना, सेक्सुअल पार्ट्स, ठीक है। चलो जी, सेक्सुअल पार्ट है। अब ये जो लैंगिक अंग है, ठीक है, जिनके बारे में हमने पढ़ा था वह नर और मादा में, अब इनके स्वास्थ्य के बारे में यहाँ हम बात करेंगे, इनके स्वास्थ्य के बारे में बात करेंगे, यानी हम क्या कह सकते हैं, जनन स्वास्थ्य के बारे में हम बात करेंगे आज, ठीक है, जनन स्वास्थ्य के बारे में बात करेंगे। तो फिर यहाँ पर हम क्या देखेंगे, अगर जनन स्वास्थ्य के बारे में बात करेंगे कि भाई ये क्या है, ये स्वच्छ है, हम्म, क्या है ये, स्वच्छ है ये, ठीक है। जो ये जनन अंग है इनका स्वच्छ होना बहुत ज्यादा जरूरी है, नीट एंड क्लीन, हम्म, स्वच्छ है, साफ है, कार्य ठीक से कर रहे हैं, बीमारी तो नहीं है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, ठीक है, ये सब चीजें देखेंगे हम, ठीक, ओके। अब क्या होता है, अब अगर हम बात करते हैं इसके बारे में तो भाई एक संस्था है जिसको हम कहते हैं डब्ल्यू एच ओ। ये तो हमने बात करी कि भाई ये हमने सोचा कि अगर हम जनन स्वास्थ्य की बात कर रहे हैं तो ये चीजें हैं जो हमारे दिमाग में आएंगी कि भाई ये चीजें हैं जो इस टॉपिक को डिफाइन करती हैं। लेकिन एक संस्था है, ठीक है, डब्ल्यू एच ओ, डब्ल्यू एच ओ यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, जिसको हम क्या कहते हैं, विश्व, विश्व स्वास्थ्य, विश्व स्वास्थ्य संगठन। क्या बोला हमने, विश्व स्वास्थ्य संगठन नाम दिया इसको, ठीक है। अब इन्होंने क्या कहा, इन्होंने बोला कि ठीक है हम एग्री करते हैं इन सारी चीजों से कि ये चीजें इसमें आ जाएंगी, लेकिन कुछ टर्म्स और कंडीशंस और भी हैं इसको कंप्लीट करने के लिए कि भाई यहाँ पर आपको कुछ और भी ऐड करना पड़ेगा। तो भाई सबने बोला चलो ठीक है देखते हैं क्या है, हम्म, तो यहाँ पर ऐड किया। तो इन्होंने सबसे पहले क्या ऐड किया यहाँ पर, हाँ बताइए, डब्ल्यू एच ओ ने क्या ऐड किया यहाँ पे सबसे पहले, क्या बोला होगा? हम्म, तो उन्होंने बोला कि भाई ये सब चीजें तो ठीक है, इसके साथ साथ उसकी मानसिक स्थिति भी ठीक होनी चाहिए, ठीक है, उसकी मानसिक स्थिति भी ठीक होनी चाहिए। फिर उन्होंने कहा मानसिक के साथ साथ शारीरिक भी, ठीक है, कि शारीरिक स्थिति भी ठीक होनी चाहिए। उसके साथ साथ उसकी भावनात्मक स्थिति भी अच्छी होनी चाहिए, भावनात्मक स्थिति भी ठीक होनी चाहिए। वो बंदा व्यवहारिक भी होना चाहिए, व्यवहारिक, व्यवहारिक भी होनी चाहिए, होना चाहिए, ठीक है। और उसके साथ साथ व्यवहारिक के साथ साथ वो क्या होना चाहिए भाई, सामाजिक भी होना चाहिए, ठीक है। इन सभी रूप से, इन सभी रूप से व्यक्ति क्या होगा, स्वस्थ कहलाएगा, ठीक है, अगर ये सारी क्वालिटीज उसके अंदर हैं। अब देखो, बहुत बार हमने सुना है कि भाई दो साल की बच्ची का रेप हो रहा है, साठ साल की औरत का रेप हो रहा है, पचास साल की औरत का हो रहा है, ठीक है, और सोलह साल की, बारह साल की, अठारह, मतलब कोई भी ऐसी एज सुनी है आपने जो बहुत कम होगी, जो सुनी होगी, हर एज की औरतों का, लड़कियों का, बच्चों का रेप हो रहा है। क्यों हो रहा है? क्योंकि उनकी मानसिकता ऐसी है कि उनके दिमाग में ये नहीं आता कि ये छोटा बच्चा है, ये एक बूढ़ी औरत है, ठीक है, ये एक लड़की है, उनके दिमाग में ये नहीं आता है, ठीक है। तो वो क्या है, उनकी मानसिकता की स्थिति क्या है, जीरो है बिल्कुल। उनको कुछ समझ में नहीं आता है जब उनके सर पे ये चीजें हावी होती हैं। तो इस हालत में क्या कहेंगे कि उसकी मानसिक स्थिति कैसी है, खराब है। अगर हमको कहीं भी महसूस होता है कि हमारे साथ ये कंडीशन अप्लाई हो रही है, तो क्या करना चाहिए, जाके सबसे पहले डॉक्टर से मिलना चाहिए। हम्म, हो सकता है कि जो गलत चीज आप आगे करने जा रहे हो, जिसको आगे आप बढ़ावा देने जा रहे हो, उसे वहीं पे स्टॉप कर दो डॉक्टर से मिलके। हो सकता है ना, तो ना आपकी जिंदगी खराब होगी ना किसी और की जिंदगी खराब होगी, ठीक है। चलो ठीक है, तो मानसिक में ये आ जाएगा। शारीरिक में क्या आता है कि भाई जब आप शारीरिक रूप से फिट नहीं होगे, ठीक है, तो क्या होगा, बीमारी लगेंगी, कमजोर हो जाओगे आप, तो क्या होगा, जब शारीरिक रूप से फिट नहीं होगे तो स्वस्थ कैसे कहलाओगे। हम्म, फिर भावनात्मक मतलब इमोशंस, की जो आपकी इमोशंस होती है ना, आपकी फीलिंग्स होती है ना, सब में होनी चाहिए फीलिंग्स, लेकिन एक लिमिट तक उसको आपको कंट्रोल करना आना चाहिए। ऐसा नहीं कि हाँ मुझे ये इंसान पसंद आ रहा है तो मैं बस वही खींची जा रही हूँ, नहीं, या खींचा जा रहा हूँ। आपको अपनी फीलिंग्स पे कंट्रोल करना है, आपको वीक नहीं बनना है, ठीक है। अगर आप फीलिंग्स में वीक हो, इसका मतलब तब भी आप स्वस्थ नहीं हो, कि आप रो दे रहे हो तुरंत किसी भी चीज के लिए। व्यवहारिक, जो आपका व्यवहार है वो अच्छा होना चाहिए। ऐसा नहीं कि किसी से मिल रहे हो आप तो उससे लड़ाई झगड़े करते जा रहे हो, हाँ उसको मारपीट कर रहे हो, नहीं। अगर आप ऐसे हो तब भी ये दर्शाएगा कि आप स्वस्थ नहीं हो, फिर आता है सामाजिक, यानी कि हम देखो मनुष्य क्या है, हम सामाजिक प्राणी हैं, हम सोसाइटी में रहते हैं, हम्म, हम सोसाइटी से अलग जा ही नहीं सकते हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि भाई हम क्या, हम लोग क्या सोचते हैं कि आपस में मिलजुल के रहो, लेकिन कुछ ऐसे लोग भी होते हैं जो सामाजिक नहीं होते हैं, वो क्या करते हैं, वो समाज के साथ रहना ही नहीं चाहते हैं, वो अकेले खुश होते हैं। तो वहां भी एक कंडीशन ये अप्लाई हो सकती है कि हो सकता है भाई कि उनकी मानसिक स्थिति थोड़ी सी मतलब सही ना हो, कि उन्हें नहीं पसंद किसी के साथ जाना। किसी किसी का नेचर होता है वो अलग होती है, लेकिन जिनकी मानसिक स्थिति ऐसी होती है वो अलग दिखते हैं, ठीक है। तो इन सभी केसेस में अगर आपको लगता है कि एक लिमिट से ज्यादा चीजें हो रही हैं साथ में, तो हमें क्या करना है, डॉक्टर से कंसर्न करना है तुरंत, बिना किसी देरी के, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। चलो अब हमने इतनी सारी बातें कर ली तो हमको समझ में आ गया है कि बेसिकली हमें आज क्या पढ़ना है। हमें आज जनन स्वास्थ्य देखना है, समस्याएं और कार्यनीति देखना है और उद्देश्य देखने हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। ओके, जनन स्वास्थ्य, ठीक है, तो हमने ये सब तो पढ़ ही लिया है अभी जनन स्वास्थ्य के बारे में, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि भाई जनन स्वास्थ्य में ये जो लाइन है हमसे क्या बोलना चाह रही है। तो ये कह रही है कि भाई जनन स्वास्थ्य में जनन अंगों की स्वच्छता, यानी कि जो हमारे प्राइवेट पार्ट्स हैं, ठीक है, जो हमारे प्राइवेट पार्ट्स हैं वहां पर क्या है, एकदम स्वच्छता होनी चाहिए, साफ सफाई होनी चाहिए, हम्म, और उनके सही प्रकार से कार्य करने की क्षमता को देखा जाता है। भाई कार्य तो तभी करेंगे ना जब वहां पे साफ सफाई रखोगे, जब साफ सफाई नहीं होगी तो क्या होगा, बीमारियां पैदा होंगी, हम्म, तो इसीलिए नहाना चाहिए रोज, ठीक है, अपनी बॉडी को अच्छे तरीके से साफ करना चाहिए। ये आपका शरीर है भाई, ये हमारा शरीर है, इस शरीर को हक है अच्छे से बना के रखने का। हर कोई चाहता है हम अच्छे बने, लेकिन सिर्फ ऊपर से नहीं कि मुंह हाथ धो लिए, कपड़े बदल लिए, छुट्टी कर दी, नहीं, आपको पूरा साफ सफाई का ध्यान रखना चाहिए, ठीक है। हम्म, क्योंकि अगर जब तरह तरह की बीमारियां लग जाएंगी ना बच्चे, फिर दिक्कतें शुरू होती हैं, ठीक है। चलो अब जो डब्ल्यू एच ओ है, विश्व स्वास्थ्य संगठन, इसके हिसाब से क्या होता है भाई, जनन के सभी पहलुओं सहित संपूर्ण स्वास्थ्य। संपूर्ण स्वास्थ्य में कौन आ रहा है, शारीरिक, भावनात्मक, व्यवहारात्मक, सामाजिक, और इसके साथ एक और लाइन जुड़ जाती है, मानसिक, ठीक है। ये सारी चीजें क्या है, जनन स्वास्थ्य कहलाती हैं, ठीक है। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। अब देखो ये क्या है, ये हमारे मेल और फीमेल पार्ट्स है, ठीक है।
जब आप सोचो कि यही स्वस्थ नहीं रहेंगे, ठीक है, इनको हम क्लीन नहीं रखेंगे तो हमें बहुत तरीके की बीमारियां लग जाएंगी, इन्फेक्शंस लग जाएंगे, ठीक है। क्यों कहा जाता है कि घर के जो बाथरूम्स हैं, टॉयलेट्स हैं, उनको क्लीन रखो? क्यों? क्योंकि उनसे क्या होता है, हमारे प्राइवेट पार्ट्स में इन्फेक्शन बहुत जल्दी हो जाता है, ठीक है, अगर आप साफ सफाई नहीं रखोगे तो। क्यों कहा जाता है कि आप रोज नहाओ? इसीलिए कहा जाता है ताकि ये जो हमारे पार्ट्स हैं क्लीन रहें। हम्म, और भी ऐसी बहुत सारी चीजें हैं, ठीक है। चलो ओके, अब देखो अब क्या है भाई, 1951 की बात है, ठीक है, ईयर 1951 में क्या हुआ था भाई, एक योजना बनी थी, ठीक है, एक योजना बनी थी। इस योजना का नाम रखा गया परिवार नियोजन, परिवार नियोजन, ठीक है। ये परिवार नियोजन किस हिसाब को, किस चीज को देख के रखा गया था कि भाई सरकार ने सोचा इतनी ज्यादा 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 पॉपुलेशन बढ़ रही है तो अब क्या किया जाए, कैसे इसको कंट्रोल किया जाए। हम्म, तो वहां पर 1951 में परिवार नियोजन का एक कार्यक्रम चलाया गया, जहां पर बताया गया भाई छोटा परिवार सुखी परिवार, हम दो हमारे दो, कि भाई जितना छोटा परिवार होगा वो उतना सुखी होगा, ठीक है। ओके, चलो इसको समझते हैं थोड़ा सा आगे। हाँ ठीक है, चलो अब हमने क्या बात करी कि भाई 1951 में एक कार्यक्रम चला, ठीक है, एक कार्यक्रम हुआ जिसको हमने नाम दिया परिवार नियोजन कार्यक्रम, परिवार नियोजन कार्यक्रम, ठीक है, ये था, ठीक है। चलो अब यहां पर क्या हुआ कि भाई उफ, अगर हम बात करें राष्ट्रीय स्तर की, हम्म, राष्ट्रीय स्तर की बात करें तो भारत, भारत ऐसा पहला देश था जिसने ये परिवार नियोजन कार्यक्रम की शुरुआत करी थी, ठीक है। सबसे पहले ये कहाँ चालू हुआ था? भारत में हुआ था, ठीक है, ओके। अब फिर क्या हुआ भाई, अब ये आगे चल के जो परिवार नियोजन कार्यक्रम है, ठीक है, ये आगे चल के अगर हम बात करें तो आगे चलकर ठीक है, क्या नाम दिया गया इसको? इसको नाम दिया गया आ, क्या नाम दिया गया इसको? जनन एवं जनन एवं बाल स्वास्थ्य कार्यक्रम। ठीक है, इसको ये नाम दिया गया, या फिर इसको हमने बोला आर सी एच। ठीक है, reproductive and child reproductive and child health programme, ठीक है, आर सी एच। ठीक है, ओके, चलो ये सब बात यहाँ पर हो गई। हमने ये देख लिया कि भाई 1951 में कार्यक्रम बना जिसको परिवार नियोजन कार्यक्रम बोला गया, ठीक है, और राष्ट्रीय स्तर पर भारत ऐसा था जिसने सबसे पहले इसकी शुरुआत करी थी। ठीक है, फिर आगे चल के इसका नाम क्या है, इसमें बदल दिया गया। ठीक है, और इसको दूसरा क्या बोलते हैं हम, आरसीएच कार्यक्रम भी बोलते हैं। ठीक है, ओके, ठीक है, यहाँ तक क्लियर। चलो ठीक, चलो देख लेते हैं कि कार्यनीति एक्चुअली में क्या बोल रही है। तो ये कह रही है भाई कि दुनिया में हमारा देश पहला ऐसा देश है जिसमें राष्ट्रीय स्तर पर जननात्मक स्वास्थ्य समाज को प्राप्त करने के कार्यक्रम योजनाएं बनाई थी। मतलब हमारा भारत पहला ऐसा देश था जहां पर इस लेवल की, इस लेवल के प्रोग्राम्स स्टार्ट किए गए थे। ठीक है, कि हाँ हमको क्या करना है, अपनी पॉपुलेशन को कंट्रोल करना है। ठीक है, इसकी व्यापक सफलता के बाद इसका नाम परिवार कल्याण कर दिया गया। ठीक है, जब लोगों को ये चीजें समझ में आने लगी कि हाँ कि छोटा परिवार सुखी परिवार होता है, ज्यादा बच्चे नहीं करने हैं, ठीक है, तो इसका नाम परिवार कल्याण कर दिया गया। ठीक, लेकिन वर्तमान में इसे जनन एवं बाल स्वास्थ्य सेवा कार्यक्रम यानी कि आरसीएच, जिसे क्या बोलते हैं हम, reproductive and child health programme के नाम से जाना जाता है। ठीक है, इस कार्य इस, इस कार्यक्रम की व्यापकता को बढ़ाने के लिए सरकार द्वारा अनेक प्रयास किए जाते हैं। ठीक है, ताकि आज भी ऐसे बहुत सारे लोग हैं भाई जिनको नहीं पता है एक्चुअली में कि ये सब चीजें क्या हैं। वो और क्या होता है वहां पे, औरतें प्रेग्नेंट होती रहती है, बच्चे पैदा करती रहती हैं, औरतें प्रेग्नेंट होती रहती है, बच्चे पैदा करती रहती हैं। अरे भाई शरीर है, मशीन थोड़ी है कि बच्चे पैदा करते रहो। हाँ, तो इन्हीं सब चीजों के लिए क्या है, सरकार ने बहुत सारे ऐसे प्रयास किए हैं जहां पर औरतों को, आदमियों को समझ में आए कि क्या है, दो बच्चे सबसे अच्छे, और दूसरी बात अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखें। हम्म, आपका स्वास्थ्य अच्छा है ना तो सब अच्छा है। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। हाँ, इसके कार्यक्रम और उद्देश्य आते हैं अब हमारे पास। ठीक है, तो चलो देख लेते हैं भाई इसके कार्यक्रम और उद्देश्य क्या है। हम्म तो ये जनन स्वास्थ्य के निम्न उद्देश्य हैं। तो उद्देश्य देखते हैं। किशोर अवस्था में आने पर बच्चों को अपने शरीर में होने वाले परिवर्तनों का सही ज्ञान होना चाहिए। अब क्या होता है कि भाई ठीक है बच्चे हैं, ठीक है, हम क्या हो रहे हैं भाई किशोर, अभी हम बच्चे हैं, हमारे शरीर में क्या चेंजेस हो रहे हैं धीरे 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 धीरे। एडोलसेंस पढ़ा था आप लोगों ने एट्थ क्लास में, याद हो तो, तो वहां पे बताया जाता है ना, हाँ, कि जो प्यूबर्टी स्टार्ट होती है फिर क्या होता है, एडोलसेंस स्टेज में आ जाते हैं, फिर क्या होता है हम एडल्ट बन जाते हैं, ये सब चीजें थी ना। तो वहां पे हमने बहुत सारे बदलाव देखे थे कि जब हम किशोर अवस्था में आते हैं तो क्या-क्या बदलाव आते हैं। हम्म? तो कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जिन्हें बिल्कुल कुछ नहीं पता होता है कि यार हमारी बॉडी में हो क्या रहा है। कुछ होते हैं जो डर जाते हैं, कुछ होते हैं जो ओवर एग्रेसिव हो जाते हैं, कुछ होते हैं जो मतलब बिल्कुल ही मतलब सहम से जाते हैं कि उफ, ये हो क्या रहा है हमारे साथ। ये सब क्यों होता है? हार्मोन्स की वजह से होता है। हमारी बॉडी में इतने सारे हार्मोन्स क्या होते हैं, up down up down up down ऐसे होते हैं, ठीक है। तो कुछ समझ में नहीं आता है, सब कुछ मतलब सब मैसअप हो जाता है, ठीक है। तो उन चीजों से बचने के लिए क्या किया गया है भाई, कहा गया है कि किशोर अवस्था आने पर बच्चों को अपने शरीर में होने वाले परिवर्तनों का सही ज्ञान होना चाहिए। इसीलिए एट्थ क्लास में एडोलसेंस चैप्टर है जो आपको पढ़ाया जाता है कि हाँ आपको पता होना चाहिए कि हमारे शरीर में अब ये बदलाव होने वाले हैं। समझ रहे हो आप? ठीक है। किशोर अवस्था में बच्चों के द्वारा गलत कदम उठाने से बचाना। अब जब हम क्या होते हैं, हम एडोलसेंस में आ जाते हैं तो बहुत सारे ऐसे हार्मोन्स रिलीज होते हैं जो हमें ओवर एक्साइटेड कर देते हैं, है ना। हम एकदम एक्साइटेड हो जाते हैं कि आ, कभी बहुत ज्यादा एग्रेसिव हो रहे हैं, कभी डिप्रेशन में जा रहे हैं, कभी हमें कोई पसंद आ रहा है, कभी कुछ। तो इन सब चीजों में क्या होता है, बहुत बार होता है कि कि हम लोग क्या होता है परेशान हो जाते हैं, हैं और परेशान होके कहीं कोई गलत कदम ना उठा ले। तो इस वजह से बच्चों को सही जानकारी होनी चाहिए। इन्होंने बोला कि कोई बच्चा इस एज में आके कोई गलत कदम ना उठाए। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। ये देखो, अगर हम यहाँ पे इन पिक्चर्स की बात करते हैं तो पिक्चर्स क्या है कि यहाँ पर ये जो है ये क्या है, बच्चा है, ठीक है। यहाँ पे कहा इस बच्चे में उस टाइम पे क्या हुआ है, यहाँ पे हल्के हल्के जब कि ये किशोर अवस्था में आने लग गया, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है देखो, इसके प्यूबिक हेयर आ गए हैं, ठीक है, और इसके बॉडी पे धीरे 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 अंडर आर्म्स में, चेस्ट में क्या है, बाल आने शुरू हो गए। जब ये प्यूबर्टी एज में आ जाता है तो क्या होता है कि इसके जो पेनस है, टेस्टीज है, स्कॉटम है, ठीक है, यहाँ क्या हो रहा है, ये थोड़े थोड़े ग्रोथ करने लग जाते हैं, ठीक है, बढ़ने लग जाते हैं, और जो बॉडी पे हेयर्स हैं और ज्यादा इंक्रीज होने लग जाते हैं। हम्म आपकी जो वॉइस है उसमें डिफरेंस आने लग जाता है। आपका लड़कों में क्या होता है, एडम्स एप्पल जो है यहाँ पर वो बाहर आ जाता है, आवाज भारी हो जाती है। फिर यहाँ जब ये एडल्ट बन जाता है ना, फिर क्या होता है, कि भाई ये जो ये जेनाइटल्स एरिया जो होता है, मतलब जहाँ पे अपना, जहाँ क्या पीनस है, स्कॉटम है, टेस्टीज है, यहाँ क्या हो रहा है, फुल्ली डेवलप हो जाते हैं ये, ठीक है। और आपके जो चेस्ट है वो क्या होती है, ब्रॉड हो जाती है, बिल्कुल चौड़ी हो जाती है, ठीक है। और अब अच्छी खासी हाइट पकड़ लेते हैं। तो ये सब चीजें क्या हो रही है कि एक बच्चे में क्या हो रहा है, डिफरेंस आ रहा है ना, बच्चे से एक एडल्ट बनना है ना, इतने सारे डिफरेंसेस से गुजर रहे हैं, इतने सारे हार्मोन चेंजेस हो रहे हैं, तो ऑब्वियसली कि वहां पे कुछ ना कुछ आपके जब बॉडी में चेंज हो रहा है तो आप परेशान हो गए ही होगे, ठीक है। तो यहाँ पर अपने को क्या करना है, उन चीजों को समझना है, कंट्रोल करना है अपने आप को। हम्म, चलो आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब देखते हैं हम कार्यक्रम के उद्देश्य, किसके कार्यक्रम के, आरसीएच के, कि भाई ये जो प्रोग्राम है ये एक्चुअली में क्या चाहता है, ठीक है। तो ये कहता है विवाह की उचित आयु व स्वास्थ्य जीवन की जानकारी, स्वस्थ जीवन की जानकारी देना। आरसीएच के हिसाब से क्या है कि भाई एक लड़का और एक लड़की की जो शादी की उम्र होती है वो फिक्स की गई है, ठीक है। तो बताइए मुझे लड़की की एज क्या फिक्स की गई है, ठीक है, और लड़के की एज क्या फिक्स की गई है सरकार ने। ये मत कहते ना वोटिंग एज क्या है, वोटिंग एज सबकी 18 साल है, वोटिंग एज से मतलब नहीं है, आप 18 साल के हो आप वोट कर सकते हो, लेकिन आपकी शादी कब हो सकती है, उसकी उम्र क्या होनी चाहिए वो बताओ मुझे यहाँ पर, हाँ बताओ जल्दी से। तो भाई एक लड़के की उम्र 21 साल होनी चाहिए और एक लड़की की 18 साल, ठीक है। एक लड़के की 21 साल और लड़की की 18 साल उम्र होनी चाहिए, तभी वो शादी के लायक होते हैं, ठीक है। अब इन्होंने आरसीएच वालों ने ये बोला कि ये भाई अब एज फिक्स कर दी है, इससे ज्यादा कुछ नहीं, ठीक है। और स्वस्थ जीवन की जानकारी, अब जब शादी हो गई है तो उसके बाद क्या है भाई, उसके बाद भी आपको स्वस्थ रहना है ना, हाँ, जो आपके रिप्रोडक्टिव पार्ट्स हैं उनको क्लीन रखना है, स्वस्थ रखना है, मतलब हेल्दी रखना है, तो उन चीजों की जानकारी दी गई है, ठीक। गर्भवती माता जो होती है ना, उसकी देखभाल के लिए शिशु जन्म में वृद्धि तथा माता मातृ दर, यानी कि बच्चों के पैदा होने वाला रेट जिसे हम बर्थ रेट कहते हैं, ठीक, और माता का मृत्यु दर यानी कि जो मदर है उसकी डेथ रेट, हमको क्या करना है, इसको इंक्रीज करना है, ठीक है, इसको इंक्रीज करना है, इसको डिक्रीज करना है, इस मृत्यु दर को घटाना है और इसको जन्म दर को बढ़ाना है। क्योंकि कभी-कभी क्या होता है, जब एक औरत को सही तरीके का पोषण नहीं मिल पाता है, दवाइयां नहीं मिल पाती हैं, उसका ख्याल नहीं रखा जाता है, तो क्या होता है वहां पे उसकी प्रेगनेंसी के दौरान डेथ हो जाती है, या जब प्रेगनेंसी के लिए वो हॉस्पिटल में जाती है डिलीवरी के लिए, वहां उसकी डेथ हो जाती है। तो इन्होंने आरसीएच वालों ने क्या बोला कि नहीं भाई, हमको ऐसा कुछ नहीं करना है, यहाँ पर हमें ऐसी सभी औरतों का ख्याल रखना है। इसीलिए आंगनबाड़ी एक संस्था है जो सरकार द्वारा चलाई जाती है, गांव और शहरों दोनों में होती है।
क्या होता है वहां पर? वहां पर जो है ऐसे जो औरतें होती हैं जिनको सही तरीके से खाना पीना जिनके परिवार में नहीं हो पाता है, वहां पर उनको फ्री में राशन दिया जाता है। ठीक है, ओके। प्रसव के बाद शिशु की उचित देखभाल जैसे कि स्तनपान। अब हमने क्या पढ़ा था अपने लास्ट चैप्टर में कि जब बच्चा डिलीवर्ड हो जाता है, शिशु बाहर आ जाता है, तो उसके बाद उसे अपनी माता का दूध चाहिए होता है, क्योंकि उसमें क्या होता है, बहुत सारा प्रोटीन होता है, हम्म, पोषक तत्व होते हैं जो एक बच्चे के लिए बहुत जरूरी है, ताकि वो क्या कर सके, हेल्दी बन सके, वो रोगों से लड़ने के लायक हो उसका शरीर। ठीक है, ओके। चलो उसके बाद क्या है भाई, ये देखो मदर केयर बहुत ज्यादा जरूरी है प्रेगनेंसी के टाइम पे। शादी की उम्र इन्होंने फिक्स कर दी है कि भाई 21 और 18। प्रेगनेंसी के दौरान उनकी केयर करना, और लास्ट में जब बच्चा पैदा हो जाए तो बताना कि भाई माँ का दूध ही 6 महीने के बच्चे के लिए बहुत जरूरी होता है। जब वो 6 महीने का हो जाए उसके बाद आप खिलाओ उसको। ठीक है, चलो फिर क्या उद्देश्य आते हैं भाई कि प्रसव के बाद शिशु के नियमित टीकाकरण की जानकारी देना। अभी जो आंगनबाड़ी वाली औरतें होती हैं ना, महिलाएं होती हैं, ये क्या करती हैं, ये टीकाकरण की जानकारी भी देती हैं। हम्म, और बच्चों के लिए जानकारी बहुत जरूरी होती है। ठीक है, कि बच्चों की जानकारी क्या जरूरी है कि भाई कौन से टाइम पे कौन सी उम्र में कौन सा टीका लगवाना है, क्योंकि इतनी सारी बीमारियां चली आ रही है ना कि नहीं पता अगर आप टीका नहीं लगवाओगे तो कौन सी बीमारी लग जाएगी। तो इनकी शुरुआत बच्चे के जो पैदा होने से ही शुरू हो जाती है। बच्चा पैदा हुआ तुरंत टीका लगवा दो, इतने दिन का हुआ तो टीका लगवाओ, इतने महीने का हुआ, इतने साल का हुआ तो टीका लगवाओ। ओके, चलो फिर आता है कन्या भ्रूण हत्या को रोकना। ये सबसे ज्यादा वर्स्ट थिंग है, सबसे गल, गंदी चीज है ये। ठीक है, हमें क्या करना है, बेसिकली इस पे ध्यान देना है कि ये चीज नहीं होनी चाहिए। अच्छा, आपने सोचा कि ये चैप्टर हमें ट्वेल्थ क्लास में क्यों पढ़ाया जा रहा है? सोचा आपने क्यों? क्योंकि इस टाइम पे क्या है, हमारा जो मेंटली मेन, जो मेंटल कंडीशन है वो क्या है, वो डेवलपिंग एज पे है। और यहाँ के बाद हम अपना करियर चूज कर रहे हैं ना, हम यहाँ पे अपना करियर चूज कर रहे हैं। ठीक है, अगर बायो की क्लास में है that's mean कि हमको मेडिकल लाइन में जाना है, कल को आप डॉक्टर बनोगे। बहुत से लोग आपके पास भी आएंगे, हो सकता है कि भाई हमें चेक करवाना है कि लड़का है या लड़की है, तो वहां आप क्या करोगे? ऑब्वियसली एक बहुत बड़ा नो, नो मीन्स नो, ये चीज गलत है और आपको बोलना है कि अगर आप ये करोगे तो हम आपके खिलाफ कंप्लेन करेंगे। ठीक है, क्योंकि आज भी ये काम बहुत होता है, चाहे चोरी छुपे होता हो पर बहुत होता है।
ठीक है, ओके चलो ठीक है। तो हमको क्या करना है, फीमेल फीटिसाइड को रोकना है बेसिकली। सबको जीने का हक है, चाहे वो लड़का है या लड़की है। हमें कोई राइट नहीं है कि किसी को पैदा होने से पहले ही उसको मार दो, ठीक है। दोनों बराबर होते हैं, लड़के भी और लड़कियां भी। अब सोचो अगर लड़कियां नहीं होंगी तो फिर लड़के शादी किससे करेंगे? फिर जो मतलब हमारी जो जनरेशन है आगे कैसे बढ़ेगी पृथ्वी के ऊपर? जो हमने रिप्रोडक्शन वाले चैप्टर में पढ़ा था कि भाई एक नर और एक मादा जरूरी होते हैं लैंगिक जनन में। जब मादा ही नहीं रहेगी तो अकेला नर कहाँ से लाएगा बच्चा? हाँ ठीक है, तो हमें बेसिकली ध्यान देना है कि अगर हमारे सामने ये चीजें होती हैं तो हमें उन चीजों को रोकना है कि ये चीज गलत है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। चलो ओके, आरसीएच कार्यक्रम के उद्देश्य देख रहे हैं हम। तो जनसंख्या नियंत्रण से सम, आ, संबंधित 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 विकल्पों के बारे में बताना बताना, ठीक है। यानी कि कि जो जनसंख्या नियंत्रण है, यानी कि पॉपुलेशन को कंट्रोल किया जाता है, उसके क्या क्या ऑप्शंस हैं वो समझाना कि भाई आप इस तरीके से एक पॉपुलेशन को कंट्रोल कर सकते हो। बहुत सारी चीजें मार्केट में अवेलेबल है, हॉस्पिटल्स में अवेलेबल है, आप यूज करो, ठीक है। और क्या करना है अपने को, पॉपुलेशन को कंट्रोल करना है, ये सिखाया जाता है, ठीक है। लैंगिक सं, संचरित रोगों की जानकारी देना, यानी कि जो सेक्सुअल इंटरकोर्स के दौरान जो एक मेल से फीमेल में बीमारी जा रही है और फीमेल से मेल में जा रही है, ठीक है, इसको हम और क्या बोलते हैं, STD, sexually transmitted disease, sexually transmitted disease, ठीक है, जो सेक्स के थ्रू ही मेल से फीमेल में और फीमेल से मेल में जाती है, ठीक है। चलो ओके, फिर यहाँ पे एक और टॉपिक आता है, बहुत अच्छा सा टॉपिक है, उल्ब भेदन, जिसको हम क्या बोलते हैं, एमनियोसेंटेसिस बोलते हैं, ठीक है। यहाँ क्या होता है, यहाँ पर जो भ्रूण होता है, ठीक है, जो भ्रूण की, भ्रूण यहाँ पर क्या होती है, भ्रूण की आनुवंशिक जानकारी मौजूद होती है यहाँ पर एमनियोसेंटेसिस में, ठीक है। ये जो बच्चा है ना, बच्चे के चारों तरफ ये क्या है, ये यही है एमनियोटिक फ्लूइड, ठीक है। यहाँ क्या होता है, भ्रूण की आनुवंशिक स्थिति का ज्ञात होता है यहाँ पर, ठीक है, स्थिति, ठीक है, स्थिति का ज्ञात होता है। जैसे कि, जैसे कि क्या, लिंग, ठीक है, कि पता चलना कि लड़का है या लड़की है। और क्या कह सकते हैं भाई, अन्य विकार, यानी कि बीमारियों, अन्य विकारों की जांच, करना, ठीक है, ठीक है, चलो हमें इससे ये पता चलता है। हम्म, अब क्या होता है कि भाई जो भ्रूण होता है ना, ये जो भ्रूण है इसके क्या चारों ओर, यहाँ पर इसके चारों ओर क्या है, एमनियोटिक द्रव्य है। इस भ्रूण के चारों ओर या चारों तरफ कुछ भी बोल दो आप, क्या है, एमनियोटिक, एमनियोटिक द्रव्य या एमनियोटिक फ्लूइड भी बोलते हैं इसको। इस द्रव्य में क्या होता है, इस फ्लूइड में क्या होता है कि ये जो भ्रूण है ना, उसकी कोशिकाएं होती हैं, उसकी सेल्स होती हैं, ठीक है, इसकी कोशिकाएं होती हैं इसके अंदर। अब ये जो टेक्निक है ना, ये क्या है, बहुत अच्छी टेक्निक है, ठीक है, कि जो बता सकती है बच्चे के पैदा होने से पहले उसमें क्या कमी है। लेकिन वही होता है ना कि कोई अगर अच्छी चीज आती है ना तो अपनी बुराइयां साथ में लाती है। तो यहाँ पर इसकी भी कुछ अच्छाइयां हैं और कुछ बुराइयां हैं, पर अपने को क्या करना है, अपने को अच्छाइयां देखनी है, बुराइयां नहीं देखनी है। हम्म, ठीक है, चलो आगे देखते हैं कि भाई इसकी इंपॉर्टेंस क्या है। अगर हम यहाँ पे इंपॉर्टेंस की बात करते हैं, अगर हम इंपॉर्टेंस की बात कर रहे हैं तो इंपॉर्टेंस में पता चलता है कि लिंग निर्धारण पता चलता है हमें यहाँ पे कि भाई जो बच्चा है उसका सेक्स क्या है, ठीक है, लिंग निर्धारण, ठीक है, लिंग निर्धारण देखा हमने। उसके बाद जो जन्मजात रोग होते हैं, हम्म, जन्मजात रोग, ठीक है, जन्मजात रोग जैसे हीमोफीलिया, हाँ, जन्मजात रोग जैसे कि हीमोफीलिया हो गया, हाँ, और कौन सा हो गया, सिकल सेल एनीमिया हो गया, ठीक है। तो इसकी हेल्प से क्या होता है, अगर ये सारे रोग होते हैं ना तो वो क्या हो सकते हैं कि पहले ही क्योर हो सकते हैं जब बच्चा पैदा नहीं हुआ है तो, ठीक है। और कुछ ऐसे होते हैं कि बच्चा पैदा होने के बाद हम उसकी दवाइयां शुरू कर सकते हैं ताकि जल्द से जल्द उस बीमारी को दूर किया जा सके। हम्म, अब ये तो अच्छाइयां थी। मैंने क्या बोला कि कोई अच्छी चीज आती है तो बुराइयां साथ में लाती हैं। जैसे एटम बम आया तो एटम बम क्यों बनाया लोगों ने कि भाई अपने देश की सेफ्टी के लिए बनाया। हम्म, लेकिन क्या हुआ, कुछ लोगों ने उसका क्या किया, दुरुपयोग किया कि भाई दूसरे को खत्म कर दो और अपनी सत्ता को आगे बढ़ा लो, ठीक है। तो ये क्या उसका दुरुपयोग है। उपयोग क्या है कि भाई हाँ, किसी को डराने के लिए कि हमारे पास है तुम हमसे मत उलझना, ठीक है। तो यहाँ पे इसका दुरुपयोग की बात करते हैं। अगर दुरुपयोग की बात करते हैं तो दुरुपयोग क्या है इसका? दुरुपयोग सबसे पहला आता है कि भाई व्यक्तियों के द्वारा, ठीक है, व्यक्तियों के द्वारा क्या हो रहा है, व्यक्तियों के द्वारा, व्यक्तियों के द्वारा गर्भपात, यानी कि कन्या भ्रूण हत्या, हम्म, कन्या भ्रूण हत्या, गर्भपात, जो बहुत ही ज्यादा गलत चीज है, मैं ऑलरेडी बोल चुकी हूँ पहले भी। ये चीजें आपको समझनी है कि अगर आपके सामने ये गलत चीजें हो रही हैं तो उसको कैसे रोकोगे। कल को आप भी डॉक्टर बनोगे, आपके साथ भी ऐसे लोग आएंगे कि जो आपसे इन चीजों के लिए बोलेंगे और आपको क्या करना है, नो, ये गलत है। हम्म, ठीक है। दूसरा क्या हुआ इसका, दूसरा हुआ, दूसरे पॉइंट में हम बात करते हैं कि भाई इस गर्भपात को रोकने के लिए भारत सरकार ने क्या किया है। भारत सरकार ने ईयर 1999 में क्या बनाया, एक एक्ट बनाया, ठीक है। उस एक्ट का क्या नाम दिया इन्होंने, pre natal, prenatal diagnostic, prenatal diagnostic तकनीक एक्ट, ठीक है, ये लागू किया गया। कब से लागू हुआ ये, 1999 से लागू किया, ठीक है। यहां पे उन्होंने बोला कि जो भी व्यक्ति इस एक्ट का उल्लंघन करेगा, ठीक है, इस एक्ट का क्या करेगा, उल्लंघन करेगा, उल्लंघन, उल्लंघन करेगा जो भी व्यक्ति इस एक्ट का, तो क्या होगा, ऐसे व्यक्तियों के लिए सजा जो है डिसाइड की गई है। उन्होंने बोला कि पचास हजार रुपए, पचास हजार रुपए जुर्माना, ठीक है, प्लस दो साल की जेल, दो साल की जेल, ठीक है, जो कि ऐसे लोगों के लिए बहुत ही कम है जो ऐसे गलत काम करते हैं और करवाते हैं, ठीक है। जनसंख्या विस्फोट, सबसे पहले हम ये बात करेंगे, ठीक है, ओके। फिर देखेंगे हम आदर्श गर्भ निरोधक क्या होते हैं, ठीक है। फिर उसके उपाय देखेंगे कि उसके उपाय क्या हैं। फिर क्या बात करेंगे हम, उपाय का वर्गीकरण देखेंगे, उसका क्लासिफिकेशन देखेंगे कि जो उनके सोल्यूशन है उसको किस किस तरीके से हम रख सकते हैं, क्या क्या सोल्यूशन हो सकते हैं, ठीक है, ओके। चलो अब, अब अगर हम जन यहाँ पर बात करते हैं जनसंख्या की, तो आए दिन जनसंख्या पॉपुलेशन इतनी बढ़ रही है कि जिसकी वजह से अलग अलग तरीके की परेशानियां सबको डायरेक्टली और इनडायरेक्टली क्या फेस करनी पड़ रही हैं। हम्म जैसे कि जनसंख्या बढ़ने से क्या हो रहा है कि भाई जनसंख्या बढ़ने से जो हमारे क्या है संसाधन है उनकी कमी हो रही है, ठीक है ना। क्या हो रहा है, महंगाई बढ़ रही है क्योंकि हर चीज की डिमांड बढ़ जाती है, महंगाई होती है, ठीक है। महंगाई कब बढ़ती है, जब चीजों की डिमांड बढ़ जाती है, ठीक है। कोई चीज जब हमें चाहिए होती है तो जब हमारे साथ साथ कई और लोगों को चाहिए होती है तो वहां क्या होता है, उस चीज की डिमांड बढ़ रही है तो वहां क्या हो जाएगा, महंगाई हो जाती है। हम्म और क्या होगा भाई, जब पॉपुलेशन बढ़ेगी तो भाई आपके खाने पीने में दिक्कतें आएंगी, ठीक है, आपको रहने के लिए कम जगह मिलेगी, ठीक है, अच्छी शिक्षा हर एक को बराबर नहीं मिल पाएगी, हम्म क्योंकि हर चीज में महंगाई हो जाएगी, अच्छे हॉस्पिटल्स में नहीं जा पाएंगे लोग ढंग से, उनको बीमारियों के इलाज नहीं मिल पाएंगे, ठीक है, क्योंकि पैसे की कमी होगी, हर जगह महंगाई होगी, है ना। और क्या होगा, हाँ, और इसके साथ साथ और भी चीजें जो हम इसमें इंक्लूड कर सकते हैं, जैसे रहने की जगह की कमी हो गई है, ठीक है, खाने पीने के संसाधन, ठीक है, बेरोजगारी और बच्चों को अच्छी शिक्षा नहीं मिल रही, और भी एक्सेट्रा एक्सेट्रा इसमें एड ऑन होता रहेगा, ठीक है, क्योंकि ये सब किसके कारण है, जनसंख्या विस्फोट के कारण है। हम्म ठीक है, चलो ओके। तो अल्टीमेटली हम क्या बोल सकते हैं कि भाई जितनी ज्यादा महंगाई बढ़ेगी, है ना, जितनी ज्यादा महंगाई बढ़ेगी उतना जितनी ज्यादा जनसंख्या बढ़ेगी उतना ज्यादा क्या होगा, महंगाई बढ़ेगी, ठीक है, जनसंख्या विस्फोट हो जाएगा कि आह अब तो महंगाई बढ़ गई है। हम्म ठीक है, तो जितनी ज्यादा जनसंख्या उतनी ज्यादा परेशानियां, है ना। हाँ चलो आगे बढ़ते हैं, चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं भाई जनसंख्या विस्फोट के बारे में हम क्या बात करते हैं। तो अगर हम बात करें जनसंख्या के बारे में तो बुक के हिसाब से एक विश्व की दी गई है जनसंख्या यानी वर्ल्ड की, और दूसरी हमारे भारत की दी गई है, ठीक है। तो तीन दी गई हैं, एक दी गई है भाई 1900, है ना, ठीक है, दूसरा दिया हुआ है भाई क्या दिया हुआ है 2000, ठीक है, और तीसरा क्या दिया हुआ है 2011, 2011 दिया हुआ है, ठीक है। किन की बात करिए, यहाँ विश्व की बात करिए यानी कि वर्ल्ड की बात करिए, और दूसरा भारत की यानी कि हमारे इंडिया की, ठीक है। दो चीजों की पॉपुलेशन बताई गई है यहाँ पे हमारी बुक में। तो ये बोल रहा है कि भाई अगर हम बात 1900 की कर रहे हैं तो यहाँ पूरे विश्व में, पूरे विश्व में लगभग दो अरब, ओहो, पूरे विश्व में लगभग दो अरब, यहां लिखते हैं दो अरब, दो अरब मतलब कितना हो गया भाई? 200 मिलियन, ठीक है, इतनी पॉपुलेशन थी। और वही हमारे भारत में कितनी थी, अगर हम भारत की बात करते हैं तो 350 मिलियन, यानी कि कितना हुआ भाई? 35 करोड़, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अगर हम ईयर 2000 की बात करते हैं, ठीक है, यानी कि 2000 की बात करते हैं, तो 2000 में जो पूरे विश्व की जनसंख्या थी वो कितनी थी? तो यहाँ पे थी वो 6 अरब, 6 अरब मतलब 6000 मिलियन, ठीक है, ये पूरे विश्व की थी। लेकिन अगर हम भारत की बात करते हैं तो भारत में कितनी थी भाई? भारत में थी हमारी एक अरब, एक अरब, ठीक है, यानी कि 1000 बिलियन से ऊपर, ठीक है, ठीक है। अब अगर हम 2011 की बात करते हैं तो 2011 में क्या था? 2011 में यहाँ पे 7.2 मिलियन, ठीक है, या 7.2 मिलियन। वहीं अगर हम इंडिया की बात करते हैं, ठीक है, अगर हम इंडिया की बात करते हैं तो यहाँ कितना था? 1.2 बिलियन, ठीक है, यानी कि यानी कि क्या बोल सकते हैं हम कि विश्व में हर छठा आदमी कौन सा है? भारतीय है, हमारी बुक के आंकड़ों के हिसाब से, ठीक है, जो हमारी बुक कहती है उसके हिसाब से जो हमारा वर्ल्ड है उसमें every sixth person, sixth person कौन है? इंडियन है, राइट। चलो ठीक है, यहाँ तक क्लियर हो गया कि भाई विश्व में 1900 में कितनी थी? दो अरब, 2000 में कितनी आई? छह अरब, और 2011 में कितनी है? 7.2 मिलियन, ठीक है। वहीं भारत में 350 मिलियन यानी 35 करोड़, 2000 में एक अरब और 2011 में 1.2 बिलियन, राइट। चलो यहाँ तक सबको क्लियर, चलो आगे बढ़ते हैं। ओके चलो जनसंख्या विस्फोट के अगर बारे में बात करें तो जैसे जैसे हमने क्या बोला कि हम कह सकते हैं जनसंख्या बढ़ेगी, है ना, जैसे जैसे जनसंख्या क्या करेगी? बढ़ेगी, बढ़ेगी तो क्या होगा? प्रॉब्लम्स भी बढ़ेंगी, प्रॉब्लम्स भी इंक्रीज होंगी, बढ़ जाएंगी, ठीक है। जैसे जनसंख्या बढ़ेगी प्रॉब्लम्स बढ़ती जाएंगी, अनकंट्रोल हो जाएंगी एक टाइम पे आके, अगर जनसंख्या कंट्रोल नहीं करी गई तो। हम्म ठीक है। अब जनसंख्या बढ़ रही है तो इससे प्रॉब्लम्स क्या क्या आ रही है, चलो थोड़ा सा देख लेते हैं, ठीक है। तो भाई प्रॉब्लम्स की बात करें तो सबसे पहले आवास की कमी आ जाएगी, ठीक है, कि भाई रहने के लिए जगह नहीं मिलेगी, क्योंकि सपोज करो एक फैमिली है, ठीक है, एक फैमिली में क्या है, किसी आदमी के दस बच्चे हैं, हम्म अब दस बच्चे हैं, ठीक है, दस के दस क्या है, कमाने लग गए, ठीक है, अच्छा कमा रहे हैं सब। अब जब वो दस के दस बच्चे अच्छा कमाने लग गए हैं तो क्या हुआ, सब बोलेंगे भाई अब घर तो छोटा पड़ रहा है हमारे लिए, सबकी अपनी अपनी फैमिली हो गई है, सबके दो दो तीन तीन बच्चे हो गए हैं, हो सकता है किसी के चार पांच भी हो, क्योंकि जब वो खुद ही दस बच्चे थे, दस भाई बहन, तो हो सकता है कि उनमें से किसी एक के चार पांच भी हो। तो वो क्या बोलेंगे भाई अब इतने बड़े परिवार के लिए क्या है, ये घर छोटा पड़ रहा है। तो वो क्या करेंगे, वही वो हर एक बंदा क्या करेगा, अपने लिए अलग घर बनाएगा, ठीक है, अलग घर बना लिया सबने, तो कितना हुआ, एक घर से कितने घर हो गए, वो ग्यारह घर हो गए, क्योंकि एक तो माँ बाप का घर हो गया और दस बच्चों के घर हो गए, ठीक। अब वो दस बच्चे थे, दस बच्चों जो दस बच्चे थे बड़े हो गए थे, उनकी शादी हो गई थी, उनके बच्चे भी हो गए थे। अब हो सकता है किसी के पांच बच्चे हो, किसी के छह हो, किसी के सात हो, या किसी का एक हो, किसी के दो, जितने भी हो, तो उनके बच्चे क्या सोचेंगे, ठीक है ये तो माँ बाप का घर है, अब हम चार पांच भाई बहन है तो कोई कहीं नौकरी करेगा कोई कहीं, तो क्या बोलेंगे कि अब चलो कहीं जहां हम नौकरी कर रहे हैं वहीं पे घर बना लेते हैं। तो वही अगर किसी एक के चार बच्चे हैं, चारों अलग अलग जगह हैं, तो क्या हुआ भाई, उन माँ बाप के चारों और घर हो गए, चार बच्चों के और एक उसके। तो क्या हुआ कि जनसंख्या बढ़ रही है, ठीक है, उनके घर भी बढ़ते जा रहे हैं। तो क्या हो गया, एक टाइम के आने के बाद क्या हो, घर बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, फॉरेस्ट काटने पड़ेंगे, है ना, जंगल काटने पड़ेंगे। आजकल क्या हो रहा है, खेती की जमीनों पे जो है क्या बन रहे हैं, बिल्डिंग्स बन रही हैं, जंगल काट के क्या हो रहा है, फार्म हाउस बन रहे हैं, यही हो रहा है ना आजकल। तो इन सबसे क्या हो रहा है कि भाई हमारी अर्थ को नुकसान हो रहा है, है ना, जनसंख्या के बढ़ने से। तो जन जनसंख्या बढ़ेगी तो क्या होगा कि भाई आवास में कमी आ जाएगी, ठीक है, बेसिकली, ठीक है, ठीक है, चलो आवास में कमी आ रही है, फिर क्या हो रहा है भाई, अन्न में कमी आ जाएगी, ठीक है। अन्न में कमी कैसे आएगी कि भाई जो फार्मिंग लैंड है, ठीक है, जहाँ पे खेती होती है जिस जिस जमीन पर, तो लोग क्या कर रहे हैं, खेती वाली जमीनों को भी क्या कर रहे हैं वो लोग अपने बिल्डिंग्स बनाने के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि भाई अब घर चाहिए लोगों को, जनसंख्या बढ़ रही है, है ना। तो क्या होगा उससे, जब जनसंख्या बढ़ रही है तो घर चाहिए। अब जब घर बनाओगे उस जमीन पे तो भाई खेती कहाँ करोगे? अगर एक के घर में ग्यारह बच्चे हैं, ठीक है, और एक जना कमाने वाला है, तो आप सोचो ना खुद कि वो एक जना कमाने वाला ग्यारह बच्चों को कैसे खिलाएगा, है ना, उससे भी कमी होगी, ठीक है। तो यहाँ क्या अन्न की भी कमी आ जाएगी, ठीक है। उसके बाद क्या है भाई, संसाधनों की, ठीक है, संसाधनों की कमी आ जाएगी। भाई सबको गाड़ी चाहिए, सबको घर चाहिए, सबको सब चीजें चाहिए, ठीक है, हर चीज सबको चाहिए। लेकिन जब जैसे जैसे जनसंख्या बढ़ेगी क्या होगा भाई, हर चीज कम होती जाएगी, डीजल, पेट्रोल, गैस, ऑक्सीजन, हर चीज कम होती जाएगी, सारे संसाधन क्या होते जाएंगे, कम होते जाएंगे जैसे जैसे पॉपुलेशन बढ़ती जाएगी। ठीक है, उसके बाद क्या होगा भाई, बेरोजगारी भी आएगी, बेरोजगारी। ठीक है, अब भाई जब हर कोई जो है ग्रेजुएशन कर रहा है, पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहा है, स्कूल पास कर रहा है, ठीक है, सब कुछ हो रहे हैं, हम्म, क्या होगा, अब हर एक को तो नौकरी नहीं मिलेगी ना, कैसे मिल पाएगी, नौकरियां इतनी सारी थोड़ी हैं, तो उससे क्या होगा, बेरोजगारी आएगी, लोगों के पास नौकरियां नहीं होंगी, क्योंकि लोग ही इतने सारे हैं, नौकरी कम है। अगर हम किसी नौकरी के लिए अप्लाई करते हैं, या फिर आप खुद सोचो, आप, आप क्या, आप, अ, मेडिकल के लिए अप्लाई करोगे, ठीक है, तो क्या होगा कि मेडिकल में सीटें कितनी होंगी, दो सौ, ढाई सौ पर्टिकुलर एक कॉलेज में। हाँ, अगर हम एक्स नंबर मान के चलते हैं कि इतनी सीटें हैं, और भरने वाले कितने हैं, तो पंद्रह लाख, बीस लाख ऐसे लोग हैं, तो समझ रहे हो आप जनसंख्या। तो भाई उनमें से कुल अगर पंद्रह लाख लोग उसके लिए, अपने मेडिकल के लिए एग्जाम दे रहे हैं, उनमें से कितने ढाई सौ लोगों को सिर्फ उसमें से एडमिशन मिलेगा, तो बाकी सब क्या हो गए, वो अगले साल तैयारी करेंगे। अगर वो अगले साल फिर एग्जाम देंगे, तब तक भाई और जो ट्वेल्थ पास करके आए हैं वो लोग बैठे हैं, हाँ, जो ट्वेल्थ पास करेंगे उस साल, हो सकता है फिर अभी पंद्रह लाख थे, फिर अगले साल बीस लाख लोग हो जाए। क्यों हो रहा है भाई, जनसंख्या की वजह से हो रहा है ना, ठीक है, तो बेरोजगारी ऐसे इसमें आ जाएगी। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। अब इन्हीं सब चीजों को रोकने के लिए कि भाई इन सब चीजों को रोकने के लिए, रोकने के लिए सरकार ने क्या कार्यक्रम बनाया, कौन सा कार्यक्रम था? सरकार बहुत सारे कार्यक्रम लेकर आई ताकि हम इन सब चीजों को रोक सके, इन पे कंट्रोल कर सके। ठीक है, तो वो जो कार्यक्रम थे, ठीक है, वो क्या थे, नियोजन वाले थे। ठीक है, नियोजन थे, ठीक है, जिसको गवर्नमेंट ने कहा कि ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत जरूरी है, वरना इस जनसंख्या के ऊपर हम कंट्रोल नहीं कर सकते हैं। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। ओके, अब अगर हम जनसंख्या विस्फोट की बात कर ही रहे हैं तो ठीक है, यहाँ पर जानना बहुत जरूरी है कि भाई इसके कारण क्या है, कि जनसंख्या क्यों बढ़ रही है। ठीक है, अगर हम इसके कारणों की बात करें, ठीक है, तो जनसंख्या क्यों बढ़ रही है? जल्दी जल्दी कमेंट में बताइए कि आपको क्या लगता है वैसे कौन से मेन रीजंस हैं जिसकी वजह से जनसंख्या बढ़ रही है। हम्म, बताइए। अच्छा ठीक है, इसको बढ़ाने से पहले मुझे एक बात याद आ गई है इस क्वेश्चन से कि एक कमेंट पड़ा था जहाँ पे व्हाट्सएप स्टेटस की बात चल रही थी लास्ट क्लास में। हम्म, तो वहां पे क्या बात थी कि व्हाट्सएप स्टेटस लगाने से रिलेटेड कि क्या लगाया जाए। तो वहां पे मैं बताना चाहूंगी आपको क्या लगता है कि जो व्हाट्सएप जिसने बनाया है वो स्टेटस वर्ड वहां क्यों रखा है, कि वहां पे जो स्टेटस है वो क्या शो करता है। हम्म, आप लोग कुछ डिस्कशन कर रहे थे ना वहां पे व्हाट्सएप के बारे में, हम्म, या अगर इंस्टा के बारे में डिस्कशन कर रहे थे कि स्टेटस के बारे में, तो भाई जो वो स्टेटस होता है ना वो क्या बताता है, आपकी जो स्टेटस है मतलब कि आपकी क्या सोच है, आप क्या सोचते हो, लेवल बताता है। ठीक है, ऐसे ही वहां पे स्टेटस का वो ऑप्शन नहीं दिया गया है। क्यों? अगर आप देखो, अगर आप सैड पर्सन हो ना तो आप सैड स्टेटस रखते हो, आप हैप्पी पर्सन हो हैप्पी रखते हो, ठीक है। और अगर आप पढ़ने वाले बच्चे हो तो आप अपने स्टेटस, स्टेटस में हमेशा मोटिवेटेड कोट्स डालते हो या पढ़ाई से रिलेटेड कुछ चीज डालते हो, तो ठीक है, वो स्टेटस जो होता है वो बताता है कि आप क्या सोच रहे हो, समझ रहे हो? ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं, इसको यही छोड़ देते हैं। अब मैंने सोचा कि ठीक है इस चीज को क्लियर कर दूं कि स्टेटस ऐसे डालो जो लोग देखते हैं कि हाँ ये बंदा क्या सोच रहा है, क्या सोच सकता है। ठीक है, तो आप पढ़ने वाले बच्चे हो तो ऐसे स्टेटस रखो कि हाँ सामने वाले को नजर आए कि हाँ आप की पढ़ रहे हो, ठीक है, आपकी सोच अच्छी है। चलो आगे बढ़ते हैं, हम बात करते हैं कारण की कि कौन से कारण हो सकते हैं। तो भाई सबसे पहला कारण जो है हमने देखा था कि जो माता और शिशु है, मतलब प्रेगनेंसी के दौरान जो औरत, औरत जो है जिस जिसके पेट में क्या बच्चा है, ठीक है, उसके लिए क्या है कि भाई बनाया गया था एक कार्यक्रम कि उन बच्चों को क्या है, ऐसी माताओं को उनका पोषण अच्छे से हो तो खाना पीना उनको मिलता रहे, इस चीज की जानकारी आरसीएच ने दी थी, ठीक है, उनको देता था। हम्म <coughs> सॉरी, तो इसका मतलब क्या है कि भाई जो माता और शिशु है दोनों की जो मृत्यु दर है वो इस वजह से कम हुई, ठीक है, क्योंकि उनको खाना भी मिल रहा था, दवाइयां भी मिल रही थी और लोग आके समझा भी रहे थे कि भाई आप प्रेग्नेंट हो तो ऐसे मत करो, आपका बच्चा हो गया है तो आप ऐसे उसको फीडिंग कराओ, ठीक है, ऐसे खाना खिलाओ। तो ये चीज, ये सब चीजें जब समझ में आएंगी औरत को तो क्या होगा कि वहां पर जो पहले डेथ रेट थी, मृत्यु दर था, वो बढ़ रहा था, लेकिन आरसीएच के आने के बाद क्या हुआ कि वो कम हो गया। अब जब कम हो गया तो क्या हुआ, पॉपुलेशन बढ़ी, है ना। तो हम क्या कह सकते हैं कि भाई पहला कारण हम क्या डाल सकते हैं, माता और शिशु, माता और शिशु की माता और शिशु मृत्यु दर में कमी, ठीक है, मतलब कि सिर्फ जन्म हो रहा है, हम्म, हम ये नहीं कहते कि मृत्यु भी होनी चाहिए, ठीक है, लेकिन सिर्फ जन्म ही हो रहे हैं, वो जो डेथ रेट था वो कम हो चुका है, ठीक है। ओके चलो, उसके बाद क्या है हमारा अगला कि चलो पहला पॉइंट तो ये हो गया, दूसरा क्या हो गया भाई, शिक्षा का अभाव, शिक्षा का अभाव। अब शिक्षा का अभाव, जब आप एजुकेटेड ही नहीं हो तो आपको कैसे पता होगा कि क्या चीज अच्छी है क्या चीज खराब। ऐसा नहीं है कि सबको नहीं पता होता, लेकिन बेसिक चीजें जो देखी जाए, जो बिल्कुल ही मतलब डाउन घर से होते हैं लोग, उनको नहीं मत पता होता है कि ठीक है कि जनसंख्या विस्फोट जो है, जनसंख्या बढ़ रही है तो हमको कंट्रोल करने में हेल्प करनी चाहिए गवर्नमेंट की। आप उनको जाके समझाओगे उन लोगों को तब भी उनको समझ में नहीं आएगा। ऐसे बहुत से लोग होते हैं जो इसका अपोज, इसका क्या करेंगे, अपोज करते हैं कि नहीं ये गलत बता रहे हो आप, बच्चे हो रहे हैं तो होने दो ना, ये तो अच्छा है कि बच्चे हो रहे हैं, पर ऐसा नहीं है, ठीक है। तो शिक्षा का अभाव यहाँ पर एक और कारण है, ठीक। उसके बाद क्या है, उसके बाद एक और आता है भाई, जनन आयु वाले व्यक्तियों की संख्या, हम्म, व्यक्तियों की संख्या, व्यक्तियों की संख्या ज्यादा होना, संख्या ज्यादा होना मतलब क्या है इसका मतलब यह है कि भाई सोलह से सोलह से अठारह साल के जो बच्चे हैं, ठीक है, जो लोग हैं, उनकी क्या है, ज्यादा संख्या है, ठीक है। अब जब सोचो कि भाई आ, अगर हम मानते हैं कि चलो सपोज 18 से ऊपर की, 18 एज लड़कियों की कर दी थी कि 18 के ऊपर लड़कियों की शादी हो सकती है, ठीक है, तो जब आप 18 साल के हो इसका मतलब सेक्सुअली क्या हो, एक्टिव हो, हम्म, कि मतलब आप क्या कर सकते हो, रिप्रोड्यूस कर सकते हो, आप जन्म कर सकते हो, क्योंकि सारे जो ऑर्गन्स होते हैं वो डेवलप हो जाते हैं तब तक, अच्छी तरह वर्क करने लगते हैं। तो जब आप जनन कर सकते हो तो इसका मतलब क्या है कि, कि हाँ ठीक है, अगर आप शादी करते हो, शादी के बाद बच्चे भी होते हैं फिर, ठीक है, बच्चे भी होंगे तो इसका मतलब कि क्या हुआ भाई, बच्चों के, बच्चों का जो बर्थ रेट है वो भी बढ़ेगा। जब उस 18 साल से ऊपर के लोग मतलब जो जनन कर सकते हैं उनकी ज्यादा संख्या है, तो शादी के बाद वो भी तो बच्चे पैदा करेंगे, तो सोचो वो जो बच्चे जन्म लेने वाले हैं उनका भी तो बढ़ेगा ना रेट, हाँ बर्थ रेट बढ़ जाएगा, ठीक है, तो वो भी यहाँ पर एक रीजन है, ठीक है, किसका, जनसंख्या वृद्धि का रीजन है। अब इसको रोकने के लिए क्या बात कर रहे थे हम कि भाई अब इसको रोकने के लिए, रोकने के लिए क्या उपाय करोगे? हाँ, इसको रोकने के लिए क्या उपाय किए जाएंगे कि भाई जनसंख्या विस्फोट जो हो है उस पे काबू पा सके, क्या उपाय करेंगे? ठीक है, आप शादी करो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, बच्चे पैदा हो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जो अनवांटेड बच्चे होते हैं, मतलब कि ठीक है, हम जो कहते हैं कि अभी बच्चा नहीं चाहिए था लेकिन हो गया, ठीक है, तो वहां यहाँ पर उन चीजों के बारे में बात हो रही है। जब हम प्लान करते हैं वो चीजें अलग होती हैं कि ठीक है, अगर हम लोग सेटल हैं, अच्छा पैसा है, ठीक है, आप प्लान करो, बच्चे करो, लेकिन जहां पर कभी-कभी बात आ जाती है कि हमें अभी बच्चा नहीं चाहिए था, हो गया लेकिन, ठीक है, तो यहाँ पे उन बच्चों की जो वृद्धि है उनको रोकने के लिए बात हो रही है, जनसंख्या को रोकने के लिए बात हो रही है, ठीक है। तो उसके लिए क्या उपाय होंगे भाई? इसके लिए उपाय है गर्भ निरोधक। गर्भ निरोधक, गर्भ निरोधक मतलब बर्थ कंट्रोल, ठीक है, बर्थ कंट्रोल, जिसका मतलब है कि इसका यूज करने से क्या होगा, बच्चा जन्म नहीं लेगा, जन्म ना ले, ठीक है, इसका यूज करने से, ठीक है, मतलब अनवांटेड प्रेगनेंसी को हम बर्थ कंट्रोल जो हमारे क्या होते हैं, उपाय होते हैं, ठीक है, उनका यूज करने से बच्चे ना हो, अनवांटेड प्रेगनेंसी ना हो, जिससे जनसंख्या ना बढ़े, कंट्रोल कर सकते हैं। ओके, क्लियर यहाँ तक? कोई डाउट तो नहीं है ना? होना भी नहीं चाहिए बिल्कुल, ठीक है, क्योंकि इसीलिए हर एक एक चीज मैं यहाँ आपको लिख के बताती हूँ ताकि आपको बिल्कुल भी कंफ्यूजन ना हो, और जो बोल रही हूँ वो आप लिख लो, इसीलिए कॉपी पेन लेके बैठने के लिए बोलती हूँ, ठीक है। और देखो, अगर आप ऐसी चैटिंग में ध्यान लगाओगे तो क्या समझ में आएगा, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। हम्म। ओह, ठीक है, चलो अब हम बात करते हैं कि भाई आदर्श गर्भ निरोधक, इनके बारे में बात करते हैं, ठीक है। जब गर्भ निरोधक की हमने बात करी है तो भाई बर्थ कंट्रोल की, ठीक है, कि किस तरीके से आप जो है किसी को समझाओगे कि हाँ ये परफेक्ट बर्थ कंट्रोल चीज है जिससे यूज करने से ना कोई नुकसान है, ठीक है, और ना कोई परेशानी है, ठीक है। अब सपोज करो कि अब जो आपने देखा है कि जो गांव वगैरह होते हैं या शहर भी होते हैं तो नुक्कड़ नाटक होते हैं, सुना है कभी नुक्कड़ नाटकों के बारे में? वहां क्या करते हैं लोग, वो लोग क्या करते हैं, शहर शहर जाके, गांव गांव जाके, गलियों गलियों जाके लोगों को क्या करते हैं, सतर्क करते हैं, चीजों के बारे में समझाते हैं कि ठीक है इस चीज का ये फायदा है, इस चीज का ये नुकसान है, हर चीज के बारे में नुक्कड़ नाटकों में बताया जाता है, ठीक है।
आप सरकारी हॉस्पिटल्स में जाओगे वहां पे भी आपको ये चीजें सिखाई जाती, बताती हैं जो, ठीक है, वहां पे नर्सेज वगैरह होंगी, जो डॉक्टर्स होंगे या जो भी कोई पर्सन वहाँ अवेलेबल होगा इन चीजों के बारे में। आंगनबाड़ी की जो औरतें होती हैं वो भी यही काम करती हैं, वो समझाती हैं औरतों को, आदमियों को जा जाके कि भाई ये जो गर्भ निरोधक उपाय हैं ये कामगार हैं, ठीक है, जिससे परिवार की संख्या भी नहीं बढ़ेगी, ठीक है। लेकिन कुछ लोग, मैंने क्या बोला, ऐसे होते हैं जो सोचते हैं कि नहीं भाई बच्चे हो रहे हैं तो होने दो, ये ऊपर वाले का आशीर्वाद है। अरे भाई ये ऊपर वाले का आशीर्वाद नहीं है, आपका आशीर्वाद है, ठीक है। ऊपर वाला कभी नहीं कहेगा कि आप इतने सारे बच्चे करो, उससे क्या हो रहा है, जनसंख्या बढ़ रही है ना। तो जनसंख्या, इसको जो गर्भ निरोधक चीजें होती हैं, इनको किसी को समझाने से पहले, किसी को कहने से के पहले कि आप ऐसा करो, उनको ये पूरा आश्वासन देना पड़ता है कि भाई ये जो चीज है बिल्कुल सही है, बिल्कुल परफेक्ट है, आपको कोई नुकसान नहीं होगा, ठीक है। चलो अब देखते हैं कि एक्चुअली में यहाँ पे ये क्या है। तो भाई एक आदर्श गर्भ निरोधक प्रयोगकर्ता के हितों की रक्षा करने वाला, ठीक है, रक्षा करने वाला आसानी से उपलब्ध हो जाए, ठीक है। हितों की रक्षा मतलब हाँ कि क्या बोलेंगे, गर्भ निरोधक प्रयोगकर्ता के हितों की रक्षा। हित क्या होता है उसका, वेल वेल चीज की, उसके अच्छे के लिए, हम्म उसके अच्छे के लिए उसको प्रोटेक्ट कर रहा है, ठीक है। आसानी से उपलब्ध, ठीक है। ये जो गर्भ निरोधक चीजें होती हैं यानी कि बर्थ कंट्रोल चीजें होती हैं, इजीली उपलब्ध, मतलब इजीली आपको प्रोवाइड हो जाती हैं, ठीक है। मेडिकल स्टोर्स पे होती हैं, हॉस्पिटल्स में मिल जाती हैं, ठीक है। और प्रभावी मतलब जो इफेक्टिव हो, ठीक है, जिसका कोई अनुषंगी प्रभाव या दुष्प्रभाव ना हो, ठीक है, मतलब कि उसका कोई भी गलत इफेक्ट ना हो, ठीक है। तो और हो और कम अगर होता भी है, इनफैक्ट अगर सपोज किसी को कोई नुकसान हुआ भी है तो कम से कम हो, ऐसा हो कि हाँ माइन्यूट सा कि कोई ज्यादा फर्क नहीं पड़ा, ठीक है, ये क्योरेबल है, इलाज हो जाएगा इसका, ठीक है। इसके साथ ही ये उपयोगकर्ता की कामेच्छा यानी कि जो उसकी सेक्स की क्या होती है अंदर से, जो अंदर से क्या बोलेंगे उसको, फीलिंग्स जो होती हैं, ठीक है, प्रेरणा यानी कि जो एक्टिवनेस होती है, ठीक है, और मैथुन में बाधक ना हो, और मतलब इंटरकोर्स में क्या है उसको कोई भी परेशानी ना हो, ठीक है। आजकल व्यापक परिधि के गर्भ निरोधक साधन जैसे कि आसानी से उपलब्ध हो जाते हैं। आज बहुत तरह तरीके के क्या है बर्थ कंट्रोल जो है चीजें मिल रही हैं, ठीक है, पिल्स भी हैं, ठीक है, और इंजेक्शंस भी हैं, हम्म और भी बहुत सारी चीजें हैं जिससे हम बर्थ कंट्रोल कर सकते हैं, इजीली अवेलेबल होती हैं, ठीक है, मेडिकल स्टोर पे सबको नोन है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। ये देखो कुछ यहाँ पर हैं, कॉन्डम्स हैं, पिल्स हैं, ठीक है, तो ये सब क्या है, गर्भ निरोधक चीजें हैं। हम्म ये देखो, ये क्या है, एक ये सहेली, ये क्या है, ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव पिल, ठीक है। ये क्या है, ये फीमेल के खाने के लिए होती है, ठीक है। ये क्या खाते हैं हम, वंस अ वीक, वीक में एक बार खाते हैं बर्थ कंट्रोल को रोकने के लिए, ठीक है। इजीली अवेलेबल होती है और सरकारी हॉस्पिटल्स में तो बहुत आसानी से मिल जाती है। हम्म फिर ये देखो यहाँ एक कॉन्डम्स है, ठीक है, जो मेल यूज करते हैं, ठीक। फिर फीमेल कॉन्डम्स भी आते हैं जो फीमेल्स के लिए होते हैं। ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव कॉन्ट्रासेप्शन जो पिल्स होती हैं वो, ठीक है। फिर वेजाइनल रिंग भी होती है, ठीक है। उसके बाद कैलेंडर मेथड भी होता है कि आप देख लीजिए आपका जो ओवुलेशन डे है वो किस कौन सा है और कब आपको क्या इंटरकोर्स नहीं करना है, ठीक है। फिर क्या होते हैं भाई, ये सब चीजें आती हैं, इंजेक्शन भी मैंने बता दिया है, ठीक है। सर्जिकल स्टरलाइजेशन भी होता है, आईयूडी भी होता है जो कॉमनली होता है, ठीक है। ओके, ये सब चीजें चलो इसमें हो गई हैं, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं, ये सब किसमें है, आदर्श गर्भ निरोधक में आते हैं जो इजीली मिल जाते हैं, और इन सब का कोई साइड इफेक्ट भी नहीं है। देखो ये चीजें आपको यहाँ पर क्यों पढ़ाई जा रही है, मैं बार बार समझा रही हूँ आपको, क्यों? क्योंकि आप क्या हो, आने वाली जनरेशन हो हमारी, हम्म हमारे देश की। आपको ये चीजें पता होना चाहिए कि भाई हाँ, इस चीज से ये फायदा है, इस चीज से ये नुकसान है। आपको पता होना चाहिए कि भाई जनसंख्या विस्फोट कितना ज्यादा हार्मफुल है हमारी कंट्री के लिए, हमारे वर्ल्ड के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ये चीजें समझनी बहुत ज्यादा जरूरी है ताकि कल आप अपने पेशेंट्स को भी ये चीजें समझा सको इजीली। हम्म ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। चलो अब आता है गर्भ निरोधक उपाय। अब ये जो गर्भ निरोधक उपाय होते हैं ना यार, बर्थ कंट्रोल जो सॉल्यूशंस होते हैं, ये क्या होते हैं, बहुत अलग अलग तरीके के होते हैं। हम्म ये अगर आपको कहीं भेजा जाए, सपोज करो, जैसे क्या होता है जब हम एमबीबीएस कर रहे होते हैं ना, तो उसमें क्या होता है कि शुरू शुरू में क्या होता है कि अगर जो कॉलेजेस होते हैं तो कहीं कहीं से क्या होता है कि गांव में भेजा जाता है कि ठीक है आप जाइए और ऐसी ये चीज़ है आप समझाइए लोगों को जाके कि हाँ इन चीज़ों से ये नुकसान है और आपको ये सब चीज़ें नहीं करनी है। सपोज करो आपको भेजा गया, ठीक है, तो आप कैसे समझाओगे सामने वाले इंसान को, कैसे समझाओगे कि हाँ जनसंख्या विस्फोट से ये नुकसान है, ठीक है, और ये गर्भ निरोधक चीजें हैं और ये उपाय हैं और ये इनका वर्गीकरण है, कैसे समझाओगे आप? आपको पता होना चाहिए ना, तभी तो आप सामने वाले को समझाओगे, वरना कैसे समझाओगे बताओ। हम्म चलो यहाँ पे शुरू करते हैं और देखते हैं कि भाई उपाय क्या है इसके, ठीक है। तो इसके बहुत सारे उपाय हैं, ठीक है। पहला क्या है, अगर हम पहले की बात करते हैं, प्राकृतिक, प्राकृतिक उपाय, उपाय या विधियां भी बोल सकते हो, विधियां।
ठीक है, मतलब जो नेचुरली हो जाए, ठीक है। इन सब के बारे में अभी हम डिटेल में आगे बात करेंगे, ठीक है। अभी देख लेते हैं कि कौन कौन से उपाय हैं, ठीक है। चलो, तो पहला हमारा हो गया प्राकृतिक विधियां हो गई, ठीक है। उसके बाद क्या आता है भाई? उसके बाद हमारा आएगा क्या, रोध, यानी कि बैरियर जिसको बोलते हैं, ठीक है। ये क्या होते हैं? ये भौतिक उपकरण जैसे होते हैं, उपकरण, ठीक है, भौतिक उपकरण जैसे होते हैं ये रोध। बैरियर, बैरियर क्या बोलते हो आप? हम सड़कों पे जाते हैं तो बीच बीच में बैरियर लगे होते हैं ना। अच्छा, सड़कों पे छोड़ो, ट्रेन का लेते हैं। अगर ट्रेन आती है, बीच में से जा रही है ट्रेन, तो इधर और इधर क्या होता है, क्या बोलते हैं उसे, फाटक बोलते हैं ना। तो वो जो रोकने के लिए लगे होते हैं वो क्या होता है, बैरियर होता है। एक लोहे का खूब बड़ा सा इधर से उधर लगा होता है ना दोनों साइड में, वो क्या होता है, बैरियर है। मतलब किसी चीज को रोक रहा है, वो आपके लिए बैरियर है कि आपको वो आगे नहीं जाने देगा, ठीक है। अब आपकी पढ़ाई में बैरियर क्या है? पढ़ाई में भी तो बैरियर आते हैं ना, हाँ, दिमाग इधर उधर भटक जाता है, हाँ, लेकिन आपको अपना दिमाग इधर उधर भटकाना नहीं है, ठीक है। आपका दिमाग एकदम कॉन्सेंट्रेट होना चाहिए कि आपको पढ़ना है, ठीक है। चलो फिर आ गया रोध। रोध के बाद क्या आता है भाई हमारे पास? रोध के बाद आएगा रासायनिक, रासायनिक विधियां। ये जो रासायनिक विधियां होती हैं ये क्या हार्मोन से बनी हुई पिल्स होती है, ठीक है। ये हार्मोन से बनी हुई पिल्स होती हैं, ठीक है, जो फीमेल्स खाती हैं, जो महिलाओं के यूज में होती हैं, ठीक है। चलो आगे बात करते हैं। आगे क्या आता है, इसके बाद कौन सी विधि आती है? इसके बाद हमारे पास आता है अंतः गर्भाशय युक्तियां। अंतः गर्भाशय युक्तियां, यानी कि अगर गर्भाशय की बात आ रही है, अंतः मतलब अंदर, ठीक है, यानी गर्भाशय के अंदर, ठीक है, ऐसी चीजें जो औरत के, फीमेल के यूट्रस में रखी जा सके, ठीक है, कि वहां पर ये क्या करे, वहां पर जो शुक्राणु हैं और अंडाणु हैं उन, उनको आपस में नहीं मिलने दें, ठीक है। फिर क्या है इसके बाद? फिर इसके बाद आता है भाई टीके। कुछ टीके भी हैं, इंजेक्शन जो हैं, ठीक है, उन इंजेक्शन से क्या होता है कि भाई उन इंजेक्शन से भी क्या होता है, जो स्पर्म्स होते हैं, ठीक है, वो क्या हो जाते हैं, बर्बाद हो जाते हैं एक फीमेल के अंदर आके, ठीक है। तो अगर जब वो वहां पे खराब हो गए हैं तो इसका मतलब कि वो एग से क्या करेंगे, मिल ही नहीं पाएंगे। जब नहीं मिलेंगे तो निषेचन यानी कि फर्टिलाइजेशन का प्रोसेस भी नहीं होगा। जब फर्टिलाइजेशन नहीं होगा तो भाई संतान भी नहीं होगी, है ना।
ठीक है, चलो अगला देखते हैं, अगले की बात करते हैं। अगला क्या आता है, कहाँ लिखे, यही लिख देते हैं, चलो नीचे आ जाते हैं यहाँ पर। हाँ, लास्ट में क्या आता है, शल्य क्रिया। ठीक है, शल्य क्रिया आ जाता है लास्ट में, जहां पर हम क्या करते हैं कि ब्लॉक कर देते हैं ऑपरेशन के थ्रू। ठीक है, जो आ, क्या बोलते हैं, जैसे अंडवाहिनी वगैरह है, ठीक है, इनको क्या करते हैं, ब्लॉक कर देते हैं, फीमेल्स में भी और मेल्स में भी। ठीक है, चलो ये सब क्या थे हमारे उपाय थे, है ना। ओके, चलो अब आता है प्राकृतिक विधियां। अगर हम प्राकृतिक विधियों की बात करते हैं तो प्राकृतिक क्या हो गया, नेचुरल हो गया। ठीक है, नेचुरल चीजें जो नेचुरली हो जाती हैं। ठीक है, तो अगर हम नेचुरली में बात करते हैं तो सबसे पहले हमारे पास क्या आएगा, नेचुरल की बात करते हैं तो वो नेचुरल विधि कौन सी है, हम्म बताइए जल्दी से कमेंट में बताइए, नेचुरल विधि सबसे पहली कौन सी आएगी। तीन तरीके की होती है, ठीक है, पहली कौन सी है, जल्दी जल्दी बताइए कमेंट में। तो जब तक जिन्हें पता है वो कमेंट में लिखिए, जिनको नहीं पता है मैं बता देती हूँ कि सबसे पहले क्या होगी। हम्म सबसे पहली होगी अवधि संयम। ठीक है, अवधि संयम, ओके, ठीक है। यहां पर क्या होता है अवधि संयम में, यहां पर क्या होगा, यहां पर जब इंटरकोर्स का टाइम होता है, जब एक मेल और फीमेल्स के फीमेल के इंटरकोर्स का टाइम हो रहा है, तो वहां पे क्या हो रहा है कि भाई जो जनन अंग है, ठीक है, नर में कौन सा होता है, शिश्न होता है यानी पीनस होता है, और मादा में क्या होता है, योनि यानी वजाइना। तो उस टाइम पे क्या होता है, जो मेल होता है वहां अपने आप को कंट्रोल करना पड़ता है। ठीक है, यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर जो दंपति है, ठीक है, यहाँ पर जो दंपति है, हम्म वो क्या करेगा, माहवारी चक्र, माहवारी चक्र, ठीक है, के 10 से लेके 17वें दिन दिन के बीच, ठीक है, वो क्या करेंगे, माहवारी चक्र के 10 से 17वें दिन के बीच में क्या करेंगे, इंटरकोर्स नहीं करेंगे। ठीक है, क्या करेंगे, इंटरकोर्स नहीं करेंगे, इंटरकोर्स नहीं करेंगे। ठीक है, जिसे हम क्या बोलते हैं, हैं ओवुलेशन डे। ये क्या होते हैं अपने ओवुलेशन डेज होते हैं। इन ओवुलेशन डेज में क्या होता है, वो लोग इंटरकोर्स का प्रोसेस नहीं करेंगे। ठीक है, तो ये क्या हो गई, अवधि संयम हो गई कि यहाँ पे नहीं करना है। हम्म ठीक है, चलो इसके बाद क्या आता है अपने पास दूसरा, फिर दूसरा हमारे पास आता है बाह्य, बाह्य स्खलन, ठीक है, बाह्य स्खलन, ठीक है। और क्या बोलते हैं, आंतरिक मैथुन बोलते हैं इसको, आंतरिक मैथुन। यहां पे क्या होता है, यहां पर इस आंतरिक मैथुन को एक और चीज भी बोलते हैं, इंग्लिश में बोलेंगे इसको कोइटस, कोइटस इंटरप्शन, ठीक है, कोइटस इंटरप्शन, ठीक है। अब यहां पर क्या होता है, जो पुरुष होता है, ठीक है, वो इंटरकोर्स के दौरान, जो पुरुष है वो इंटरकोर्स के दौरान क्या करेगा, इंटरकोर्स के दौरान जो वीर्य स्खलन है, ठीक है, यानी कि जो उसका क्या है, स्पर्म है, ठीक है, क्या बोलेंगे उसे, वीर्य स्खलन, वीर्य स्खलन, यानी कि वो क्या करेगा, औरत के योनि से यानी वेजाइना से क्या करेगा, वो अपना लिंग यानी कि पीनस को बाहर निकाल लेगा, ठीक है, क्या करेगा, लिंग को बाहर निकाल लेगा, ठीक है, बाहर निकाल लेगा, जिससे क्या होगा भाई, जिससे जो वीर्य सेचन की क्रिया होती है, वीर्य सेचन की क्रिया होती है वो नहीं होगी, वो वहां बच जाएगा, ठीक है। यानी कि जो स्पर्म एक फीमेल के अंदर जाना था वेजाइना के थ्रू, जब वो अपना जो पीनस है वेजाइना से बाहर निकाल लेगा तो क्या होगा कि अंदर डिस्चार्ज नहीं होगा, जब डिस्चार्ज नहीं होगा तो जो स्पर्म है ओवम से कैसे मिलेगा, है ना, जब मिलेगा ही नहीं तो फर्टिलाइजेशन भी नहीं होगा। हम्म, तो यहाँ क्या है, बाह्य स्खलन यानी कि बाहर निकाल देना, ठीक है, औरत के अंदर ना निकाल के उसको बाहर निकाल देना, इसका मतलब ये होता है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं तीसरा क्या है हमारा, हाँ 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 ठीक है, थर्ड वाला क्या आता है हमारा, स्तन पान अनातर्व, ठीक है, स्तनपान अनार्तव, इसको क्या बोलते हैं हम इंग्लिश में, इसको बोलेंगे लैक्टेशनल एमनोरिया, ठीक है, लैक्टेशनल एमनोरिया। ये अब इस चीज पे निर्भर करता है, किस पे निर्भर करता है ये? ये निर्भर करता है कि प्रसव के बाद यानी कि डिलीवरी होने के बाद जो स्त्री है, जो जो माँ है, वो क्या कर रही है, शिशु को स्तनपान करा रही है, ठीक है। जो स्त्री है, स्त्री द्वारा क्या हो रहा है, शिशु को, ठीक है, शिशु को क्या हो रहा है, भरपूर भरपूर स्तनपान, स्तनपान कराने के दौरान, ठीक है, क्या हो रहा है कि ऐसा कहा जाता है कि भाई जब एक स्त्री जो होती है अपने बच्चे को दूध पिला रही होती है, ठीक है, कौन सा महीना, पहले से लेकर छठे महीने तक, वो जो प्रोसेस होता है वहां पर क्या होता है कि वहां पर जो मेंस्ट्रुअल साइकिल होता है, आर्तव चक्र जो होता है औरतों में, वो नहीं होता है, ठीक है। जब नहीं होगा तो यानी कि जो अंडोत्सर्ग की जो प्रोसेस थी वो भी नहीं होगी, मतलब ओवुलेशन नहीं होगा। तो जब ये नहीं होगा तो क्या कहेंगे कि भाई अगर उस दौरान इंटरकोर्स होता है, ठीक है, या मैथुन जिसको बोलते हैं वो होता है, तो भाई उस दौरान ना स्पर्म होंगे और ना ओवम होगा, मतलब स्पर्म तो होंगे लेकिन वो ओवम से नहीं मिलेगा, ठीक है। तो क्या होगा भाई, जब दोनों नहीं मिलेंगे तो फर्टिलाइजेशन नहीं होगा, बच्चा नहीं होगा। तो ऐसा कहा जाता है कि जो सिक्स्थ छह महीने का पीरियड होता है, ठीक है, एक से ले बच्चा जैसे आज हो गया तो आज से लेके जो छह महीने का पीरियड है, इस बीच क्या मेंस्ट्रुअल साइकिल नहीं होगा, औरत को पीरियड्स नहीं होंगे, ठीक है। और इस बीच अगर इंटरकोर्स करते हैं तो क्या होगा कि वहां पर जब उसको वो एग ही नहीं मिलेगा, ठीक है, जो औरत के अंदर बनता है वो एग नहीं मिलेगा, तो फर्टिलाइजेशन भी नहीं होगा, यानी निषेचन नहीं होगा, ठीक है। तो इसको भी एक सेफ पीरियड माना जाता है। लेकिन कभी कभी होता है कि बाई चांस वाली बात होती है कि ये अनसेफ भी हो जाता है, ठीक है। हम्म, चलो ओके, ये हो गया यहाँ तक तो सबको क्लियर, किसी को कोई डाउट तो नहीं है? और डाउट है तो क्या करना है अपने को, Doubtnut करना है, बिल्कुल कंफ्यूजन नहीं रखना है, ठीक है, क्योंकि हम आपको यहीं पे मिलेंगे। ओके, तो चलो बच्चा लोग आगे बढ़ते हैं, फटाफट देखते हैं कि और इस चैप्टर में क्या क्या है। चलो ओके, अब हमको क्या देखना है कि भाई गर्भ निरोधक उपाय का वर्गीकरण, ठीक है, जो अभी हमने वहां पे पढ़ा है ना वो चीजें तीनों, वो यहाँ पर डिटेल में है। हम्म, तो ये पहला क्या है, देखो प्राकृतिक परंपरागत रोध, ठीक है, प्राकृतिक हमने पढ़ा, रोध यानी बैरियर हमने पढ़ा, आईयूडी यानी कि इसमें कॉपर टी आ गई है, ठीक है, मुंह से लेना योग्य जो होते हैं गर्भ निरोधक, ठीक है, गर्भ निरोधक क्या पिल्स होती है जो मुंह से लेते हैं, ठीक है, अंतरोप मतलब जो अंदर इस्तेमाल करने वाली हो गई, ठीक है, और शल्य क्रिया यानी कि जो ऑपरेशन से हो जाते हैं, ठीक है, तो वही सारी चीजें आती हैं इसमें। ओके, अब पहला हमने प्राकृतिक विधियां पढ़ी थी, तो भाई ये वो विधियां हैं, ये विधियां अंडाणु एवं शुक्राणु के संगम को रोकने के लिए सिद्धांत पर कार्य करती हैं। ठीक है, ये नेचुरल है जैसे हमने बता दिया था। तो ये क्या करेंगे, जब भाई जो मेल है वो अपना स्पर्म बॉडी के अंदर डालेगा ही नहीं फीमेल के अंदर, तो वो जो है वहां पे अंडाणु से कैसे मिलेगा, नहीं मिलेगा, तो वहां पे फिर क्या होगा भाई, वहां पे उनका जो है मिलन भी नहीं होगा, है ना। चलो, इनमें से एक उपाय आवधिक संयम है जिसमें एक दंपति माहवारी चक्र के दौरान, देखो मैंने कहा ना मेंस्ट्रुअल साइकिल के टाइम पे 10 से 17वें दिन के बीच की अवधि जो होती है, बीच का जो टाइम पीरियड होता है, वहां आपके मैथुन से बचते हैं, यानी इंटरकोर्स नहीं करते हैं, ठीक है, जिससे अंडोत्सर्जन की जो आ, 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 क्या बोलते हैं अपेक्षित अवधि इसको माना जाता है कि भाई ये जो अपना 10 से 17वां दिन है क्या ओवुलेशन डेज होते हैं, यहाँ पे क्या होता है एग रिलीज होता है, ठीक है, ओवरी से एग रिलीज होता है। हम्म तो 10 से 17वें दिन के बीच में क्या करते हैं वो लोग इंटरकोर्स से बचते हैं कि हमको नहीं करना है, ठीक है, वरना क्या होगा फिर, वरना प्रेगनेंसी हो जाएगी, ठीक है। हम्म इस अवधि के दौरान निषेचन एवं उर्वर यानी कि जिसको हम गर्भधारण बोलते हैं के अवसर बहुत अधिक होने के कारण इसे निषेचन अवधि भी बोल सकते हैं, ठीक है। मैंने क्या बोला, ये क्या होता है ओवुलेशन डेज होते हैं जहां पर क्या होता है एग रिलीज होता है, ठीक है, ओवरी से। तो इस टाइम पे जो गर्भ धारण के चांसेस होते हैं ना वो बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं, ठीक है। तो इसीलिए ये जो टाइम पीरियड होता है 10 से 17वां दिन, यहाँ पर अवॉइड किया जाता है इंटरकोर्स, ठीक है। ये नेचुरली होता है, यहाँ आपको किसी की हेल्प की जरूरत नहीं है। इस तरह से इस दौरान मैथुन यानी कि सहवास जो होता है यानी कि इंटरकोर्स जो होता है ना करने पर गर्भधारण से बच सकते हैं, ठीक है। चलो ये हमने प्राकृतिक विधियां देख ली, ठीक, और ये हमने वहां पढ़ा भी अभी। अब क्या है फिर बाह्य स्खलन, ठीक है, जो देखा हमने यानी कि आंतरिक मैथुन जिसको हमने बोला। एक अन्य विधि है जिसमें पुरुष साथी क्या करता है इंटरकोर्स यानी संभोग के दौरान वीर्य स्खलन से ठीक पहले स्त्री की योनि से अपना लिंग बाहर निकाल कर जो वीर्य सेचन होता है उससे बच जाता है, ठीक है, यानी कि अंदर उसको डिस्चार्ज नहीं करता, वो उसकी बॉडी से बाहर डिस्चार्ज करता है, ठीक। फिर है स्तनपान अनातर्व विधि जो हमने लास्ट में देखी थी, है ना। इस तथ्य पर निर्भर करती है कि जो प्रसव के बाद यानी कि डिलीवरी के बाद जो फीमेल है वो शिशु को भरपूर स्तनपान कराने के दौरान अंडोत्सर्ग और आर्तव चक्र शुरू नहीं होता है। मैंने क्या बोला कि जब वो ब्रेस्ट फीडिंग पे होती है एक मेल और एक फीमेल, ठीक है, ब्रेस्ट फीडिंग पे होती है, अपने बच्चे को दूध पिलाती है, उस टाइम पे क्या होता है पीरियड्स नहीं होते हैं। हम्म और क्या होता है कि मतलब जब पीरियड्स नहीं होंगे तो क्या होगा भाई, वहां पे ये ओवुलेशन भी नहीं होगा, ठीक है। जब ओवुलेशन नहीं होगा तो जो स्पर्म आके किससे मिलेगा, कोई नहीं मिलेगा उसको वहां पे, है ना। तो ये भी वो पीरियड होता है जहां पे सेफ सेक्स होता है, ठीक है।
चलो फिर क्या आते हैं भाई, इसीलिए जितने दिनों तक माता शिशु को पूर्णतः स्तनपान कराना जारी रखती है, इस दौरान शिशु को माँ के दूध के अलावा ऊपर से पानी या इसके अतिरिक्त दूध भी नहीं दिया जाता है। अतिरिक्त अतिरिक्त दूध भी नहीं दिया जाना चाहिए। यह अवधि चार से छह माह की होती है। सिर्फ और सिर्फ एक से छह माह तक क्या होता है कि भाई बच्चा अपनी माँ का दूध ही पीता है, इसके अलावा वो पानी भी नहीं पीता है और ऊपर का दूध भी नहीं पीता है, ठीक है। गर्भधारण के अवसर लगभग यहाँ पे जीरो होते हैं। भाई जब ओवुलेशन नहीं होगा तो फिर कैसे होगा, है ना, इसलिए जीरो माना जाता है। यह विधि प्रसव के बाद ज्यादा से ज्यादा छह माह तक, ओनली सिक्स मंथ तक ही लिमिटेड होती है, ठीक है, और कारगर मानी जाती है कि यूजफुल है, क्योंकि उपयुक्त विधियों में किसी दवा या साधन का उपयोग नहीं होता है, अंततः इसे दुष् इसके दुष्प्रभाव लगभग जीरो के बराबर है। जब आप यहाँ पे कुछ यूज नहीं कर रहे हो, कुछ खा नहीं रहे हो, इंजेक्शन नहीं ले रहे हो, दवाई नहीं ले रहे हो, तो क्या है यहाँ पर इसके जो दुष्प्रभाव है वो क्या है, जीरो ही तो होगा ना। हम्म हालांकि इसके असफल रहने की दर काफी अधिक है। मैंने क्या बताया था कि जरूरी नहीं है कि हर बार ऐसा ना हो, तो कई बार ऐसा भी होता है कि कंसीव हो जाता है, ठीक है, बच्चा रुक जाता है, ठीक है। Okay, thank you so much यहाँ तक सुनने के लिए, बर्दाश्त करने के लिए। लेकिन बच्चा लोग, ये सब चीजें वो हैं जो भाई आपको समझनी बहुत जरूरी है, क्योंकि ये मैंने क्या बोला है कि ये चैप्टर सिर्फ आपके ट्वेल्थ क्लास के लिए नहीं है, इलेवेंथ के लिए भी है, टेंथ के लिए भी है, ठीक है, जो कॉलेज में पढ़ रहे हैं उनके लिए भी है, और जो बड़े लोग हैं उनके लिए भी है, क्योंकि ऐसे बहुत से लोग हैं, ऐसे बहुत से शादीशुदा लोग भी हैं जिन्हें इन चीज़ों के बारे में नॉलेज नहीं होती है, ठीक है, और इन चीज़ों के बारे में पता होना चाहिए, क्योंकि हमारा शरीर है, हमारा परिवार है। हाँ, हम्म, तो ठीक है बच्चा लोग, मैं जाती हूँ और आती हूँ जल्दी वापस एक और नए इंटरेस्ट इंटरेस्टिंग से टॉपिक के साथ आपसे मिलने वापस। अब आप लोग अपनी अपनी सीट की बेल्ट को खोल सकते हैं क्योंकि हमारा एरोप्लेन लैंड कर चुका है, है ना। ठीक है, अब आप क्या है, घूमिए फिरिए, खाइए पिए, नाचिए गाइए, जो मर्जी आए कीजिए, लेकिन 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 आपको पढ़ाई भूलनी नहीं है, पढ़ाई भी करनी है, जो पढ़ाई है इसका रिवीजन भी करना है, और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल नहीं भूलना है, ठीक है। चलो चलते हैं हम, मिलते हैं आपसे जल्दी ही। तब तक आप अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, अच्छे से रहिए, खूब सारी पढ़ाई कीजिए। Bye bye.